और जोशी सर आप सबका स्वागत करते हैं BYJU'S exam prep GATE and ESE Hindi YouTube channel पर। समय हो गया है 5 बजे और इस समय जैसा कि आप सुबह से जानते हैं कि जोशी सर स्टार्ट करने वाले हैं ज्योमेट्रिक डिजाइन का complete marathon in one shot. अपनी कॉपी पेन निकाल लीजिएगा अगर वाकई में इस सेशन को इफेक्टिव बनाना चाहते हैं, अगर वाकई में इस सेशन से कुछ सीखना चाहते हैं, अगर वाकई में इस सेशन से अपने स्कोर को बूस्ट अप करना चाहते हैं, अगर वाकई में, अब कितना बोलूं, बहुत बहुत तो दोस्तों सेशन को शेयर कर देना मैक्सिमम दोस्तों के पास और ये वन शॉट में कंप्लीट मैराथन का पूरा बेनिफिट लीजिएगा, जिसमें सर ज्योमेट्री डिजाइन के सारे एलिमेंट्स, चाहे वो आपके पास एसएसडी हो, ओएसडी हो, डिजाइन स्पेसिफिकेशंस हो, आईएसडी हो, सुपर एलिवेशन हो, हर एक चीज आपके सामने बताने वाले हैं।
<laughs>
दोस्तों आपको एक और चीज बता दूं कि जब मैं एग्जाम दिया करता था 2012 में, 2013 में, उस समय हाईवे का वेटेज सिर्फ 3 से 4 मार्क्स के आसपास आता था, लेकिन ऐसा नहीं है कि लास्ट ईयर ही ज्यादा आया है। पिछले 5 सालों से लगातार ट्रांसपोर्टेशन का वेटेज, ट्रांसपोर्टेशन वो सबसे ज्यादा जिसमें मार्क्स स्कोर हुआ है ना, जिसमें सबसे ज्यादा आपके पास मार्क्स में वृद्धि हुई है गेट में, वो तो ट्रांसपोर्टेशन है, जिसमें अप टू आज के समय पे 9 से लेके 10 मार्क्स तक क्वेश्चंस आ जाते हैं, जिसका मैक्सिमम पार्ट हाईवे से आता है। और उस हाईवे में भी दो टॉपिक लगभग लगभग 40% 40% वेटेज लेते हैं, ज्योमेट्रिक डिजाइन और ट्रैफिक इंजीनियरिंग। बाकी पेमेंट वेमेंट मार्शल वार्शल सब मिला के 20%, तो उसका 40% यहाँ पे होने वाला है। मैक्सिमम दोस्तों को शेयर कर देना। तो अब स्टेज पूरा जोशी सर के साथ है, जो आपके साथ आगे इस मैराथन को कंटिन्यू करेंगे।
Thank you,
Thank you sir.
thank you so much sir, thank you so much. तो स्वागत है आप लोगों का। I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। एक बार ज़रा फटाफट से अपने सारे दोस्तों के साथ इस वीडियो को, इस सेशन को शेयर कर दीजिए। आज के सेशन में जो भी आपका सिलेबस आता है ज्योमेट्रिक डिज़ाइन के अंदर, वो सारी की सारी चीज़ें आज हम डिस्कस करेंगे इस सेशन में। डेरिवेशंस भी करेंगे, प्रॉपर एक्सप्लेनेशन 0 से लेके एडवांस लेवल तक, क्वेश्चंस भी करेंगे और लास्ट में असाइनमेंट भी मैं आपको दे दूंगा। ठीक है, कैसे आप लोग फिर कमेंट बॉक्स में बता दीजिए एंड फिर शुरू करते हैं हम आज का ये शानदार सा और जानदार सा सेशन भी। सबसे पहले एक बार ज़रा स्पीड में और बहुत ही तेज़ी से मैं कर देता हूं इंट्रोडक्शन उन सभी लोगों के लिए जो लोग मुझे आज पहली बार देख रहे हैं। So my name is Joshit Singh and I have 4 year of teaching experience, MTech from IIT Roorkee, GATE multiple times qualified and produced 20 plus top rankers under AIR 100 in ESE and GATE. Alright, and बाकी एरिया ऑफ एक्सपर्टीज आप सबको पता ही है। Yes, I am working on that sheet, मैं काम कर रहा हूँ यार उस पर, बहुत कॉम्प्लिकेटेड है वो चीज़, but it will be done by Monday. Monday तक डन है, मतलब कल तक डन है वो। तो मैं टेलीग्राम पे सिविल बाय निंजा सर पे वो पोस्ट कर दूंगा। ठीक है, बाकी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए। जगदीश, क्या आप एक बार प्लीज इस सेशन को शेयर कर दोगे अपने टेलीग्राम ग्रुप पे दोस्तों के साथ?
है ना। चलो, और अपने नोट्स बनाते रहना आप लोग प्रॉपरली, ताकि आपको इस पर्टिकुलर चैप्टर को दोबारा से पढ़ने की ज़रूरत ना पड़े। और इस सेशन में जो भी चीज़ मैं पढ़ाऊंगा उसके बाद ऐसा नहीं है कि आपको और दोबारा से कहीं पढ़ने की ज़रूरत है। आपके जो क्वेश्चंस है आप इजीली सॉल्व कर पाएंगे, चाहे वो प्रीवियस ईयर हो गेट का, ईएस का, या चाहे आप कोई स्टेट का या किसी भी चीज़ का प्रीवियस ईयर लगाओगे, आराम से हो जाएगा। एंड इवन आगे आने वाला जो एग्जाम है आपके लिए उसके भी आराम से आप सवाल बना पाओगे आज के सेशन से। highway engineering geometric design की अगर मैं बात करूं स्पेसिफिकली, तो ज्योमेट्रिक डिजाइन की अगर मैं बात करूं आपके पास, तो देखो टोटल 4 डिवाइड है यहाँ पे, चार हमने चार पार्ट में डिवाइड किया हुआ है, जिसमें से अगर आप यहाँ पे देखोगे सबसे पहले हम पढ़ेंगे क्रॉस सेक्शनल एलिमेंट्स के बारे में, जो एक बेसिकली कह सकते हो थोड़ा सा इंट्रोडक्शन पार्ट होता है। आपको पता होना चाहिए फ्रिक्शन की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, लेटरल फ्रिक्शन क्या होता है, लॉन्गिट्यूडनल फ्रिक्शन क्या होता है, स्लिप क्या होता है, स्किड क्या होता है, ये सारी कुछ चीजें जो आपको पता होनी चाहिए। दूसरी बात आती है आपकी साइड डिस्टेंसेस। साइड डिस्टेंसेस बहुत तरह की होती है। साइड डिस्टेंस होती है आपकी स्टॉपिंग वाली, साइड डिस्टेंस होती है आपकी ओवरटेकिंग वाली, साइड डिस्टेंस होती है इंटरमीडिएट वाली, साइड डिस्टेंस होती है इंटरसेक्शन पर, वो भी हम यहाँ पे पढ़ेंगे। फिर हम जाएंगे सीधे हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट डिटेल्स में, जिसमें हम लोग समझेंगे सुपर एलिवेशन क्या है, एक्स्ट्रा वाइडनिंग क्या है, ट्रांजिशन कर्व क्या है और आपका कर्व रेजिस्टेंस वगैरह क्या होता है। एंड फिर फाइनली जाएंगे वर्टिकल अलाइनमेंट में, जिसमें आपके पास दो कर्व होते हैं, एक वैली और एक समिट, उनकी लेंथ कैसे फाइंड आउट करते हैं, जिसपे बहुत बार सवाल पूछा जाता है, वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे इसी वीडियो में। तो ये तो होगी वो सारी बातें जो आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं। अगर आप फुल पावर रेडी हो इस सेशन के लिए, मुझे बस एक बार हार्ट साइन भेज दीजिए कॉमेंट बॉक्स में। एंड फिर हम शुरू करते हैं सबसे पहले फ्रिक्शन के साथ, ठीक है। तो I hope सब रेडी है, स्टार्ट करें एकदम फुल स्पीड में। स्पीड मेरी ज़्यादा तेज़ नहीं रहेगी, अप्रोप्रिएट रखने की कोशिश करूंगा, फिर भी किसी को लगे ज़्यादा तेज़ है या धीरे है तो आप बता सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम फ्रिक्शन के बारे में। बिना फ्रिक्शन के आपका पूरा का पूरा जो हाईवे का कॉन्सेप्ट है वो अधूरा है। इवन मैं कहूंगा कोई भी पूरे इंजीनियरिंग में फ्रिक्शन के बिना सभी कुछ अधूरा है, है ना। तो फ्रिक्शन का पार्ट कहाँ पे हमें पढ़ना पड़ेगा highway engineering में? जब भी गाड़ी कभी मूवमेंट में होगी या गाड़ी कभी स्टॉप होने की कोशिश करेगी, दोनों ही वक्त पे आपका जो फ्रिक्शन है वो एक्ट करेगा। अब फ्रिक्शन में भी एक सवाल आता है हमें बार बार जो पूछा भी जाता है, एंड इसका सवाल थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है कभी कभी, कि भाई जब हमारी गाड़ी है, जो कोई भी व्हीकल है, अगर वो मूवमेंट में है तो उस टाइम पे उस गाड़ी में जो टायरों पे फ्रिक्शन आने वाला है, उस फ्रिक्शनल फोर्स की डायरेक्शन क्या होगी। जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे गाड़ी बनाता हूं आपके लिए, ये हो गई हमारी गाड़ी के टायर और ये हो गई हमारी गाड़ी की बॉडी, ठीक है सर, ये लीजिए, ठीक है। अब सवाल यहाँ पे बस इतना सा है कि ये गाड़ी अभी मोशन में है, ये गाड़ी अभी चल रही है, और गाड़ी जब चल रही है इसकी डायरेक्शन है ये वाली, ठीक है। अब आपको बताना है कि जो फ्रिक्शनल फोर्स आ रहा है इस कार के ऊपर, जो एक्ट हो रहा है अभी गाड़ी मूवमेंट में है, उसकी डायरेक्शन क्या है। ए, उसकी डायरेक्शन है along the direction of motion, या फिर बी, उसकी डायरेक्शन है opposite to the Opposite to the direction of motion. क्या लगता है आपको? एक बार जरा कमेंट बॉक्स में बताइए फटाफट से। इंटरैक्टिव बनाएंगे पूरे सेशन को ताकि आपको अच्छे से चीजें याद रहें। पढ़ने से ज्यादा जरूरी है उनको रिटेन रखना, तो रिटेन कराने के लिए इसको इंटरैक्टिव बनाएंगे हम लोग। चलिए बताइए, अलोंग the direction लगने चाहिए या opposite to the direction of the motion लगना चाहिए? सभी लोग बताएंगे। जगदीश ने बोला है अलोंग, दिनेश ने बोला है अलोंग, बढ़िया, सही जवाब है। एक्चुअली अलोंग ही लगेगा। क्यों अलोंग लगेगा? क्योंकि देखिए गाड़ी जब मोशन में है, इवन गाड़ी क्या, जब मैं चलने की कोशिश करूंगा ना आगे की तरफ, आप भी देख सकते हो अगर आप चेयर पे बैठे हो तो अपने पैर को इस तरह से मार के देखो, जमीन पर स्लाइड करके देखो, आपको पता चलेगा कि जब आप आगे बढ़ रहे हो तो अपना पैर आप पीछे की तरफ कर रहे हो। जब आप अपने पैर को पीछे की तरफ करोगे तो फ्रिक्शनल फोर्स जो है वो आगे की डायरेक्शन में लगेगा, तो आप चल भी आगे रहे हो और फ्रिक्शनल फोर्स भी आगे की तरफ लग रहा है। सेम चीज यहां पे भी काम करती है कि जो आपका फ्रिक्शनल फोर्स है वो एक्ट होगा आपके कॉन्टैक्ट पर, जहां टायर और आपका पेवमेंट कॉन्टैक्ट में आता है। टायर जा रहा है पीछे की तरफ जब आपका चल रहा है क्या, जब आपकी गाड़ी मोशन में है, और जब ये अगर पीछे की तरफ जाएगा तो आपका जो फ्रिक्शनल फोर्स है उसकी डायरेक्शन आ जाएगी आगे की तरफ, यानी कि along the direction of the motion of the vehicle. तो मूवमेंट में जब भी गाड़ी होगी तो along the motion of the vehicle आपका फ्रिक्शनल फोर्स लगता है। लेकिन सर बुक्स में तो बोला है ऑपोजिट लगता है, वो लगेगा तब जब गाड़ी ब्रेक लगाने की कोशिश करेगी। जैसे ही गाड़ी ब्रेक लगाएगी उस टाइम पे फ्रिक्शनल फोर्स जो होगा वो पीछे की डायरेक्शन में, यानी कि opposite to the motion of the vehicle में एक्ट करेगा। जाहिर सी बात है जब उसको चलना है तो फ्रिक्शनल फोर्स आगे लग रहा है और उसको जब रुकना है तो पीछे है। यानी कि जो आप बुक्स में पढ़ रहे हो कि ऑपोजिट टू the direction लगता है, वो है स्टॉपिंग कंडीशन में, ठीक है, वो स्टॉपिंग कंडीशन में वैल्यू आपको दी गई है, ना कि मूवमेंट में। I hope इतना क्लियर होगा सबको, एकदम समझ आया फुल पावर। ऐसा तो नहीं लगा बहुत ज्यादा ऐसा कॉम्प्लिकेटेड कुछ बता दिया, एकदम वंडरफुल टाइप। गुड इवनिंग चैतू, कैसे हैं आप? Welcome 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 to the session. अब बात करते हैं एक और थोड़ा सा कंफ्यूजिंग कॉन्सेप्ट जो कि है स्लिप एंड स्किड, जिसको हम अपने नॉर्मल लाइफ में भी बहुत गलत तरह से यूज करते हैं। इन वर्ड्स को कॉमनली यूज करते हैं पर बहुत गलत यूज कर लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं स्किड की। तो स्किड को समझने के लिए, सॉरी स्लिप की बात करते हैं सबसे पहले। तो स्लिप को समझने का एक बहुत ही आसान तरीका है, मैं आपको वो समझाता हूँ। देखो मान लो जैसे एक टायर है और इस टायर का जो डायामीटर है वो है कैपिटल डी। क्या है? कैपिटल डी है, राइट। और ये इस पेवमेंट पे मूव करेगा। अब जब ये टायर एक रोटेशन कंप्लीट करेगा चलते वक्त, जब ये एक रोटेशन पूरी करेगा, मान लो इसने एक रोटेशन पूरी करी और ये आ गया इस पोजीशन पे, ये सेम टायर आ गया इस पोजीशन पे। कोई मुझे बताएगा फटाफट से कि ये लॉन्गिट्यूडनल डिस्टेंस जो है वो कितना हो जाएगा? How much is this longitudinal distance? अभी नॉर्मल कंडीशन है, कोई स्लिपिंग नहीं हुई है, कोई स्किड नहीं हुआ है। अभी इस टाइम पे जब ये टायर आगे की तरफ जाएगा, एक रोटेशन अभी इसका हुआ है, केवल एक बार रोटेट हुआ है और ये यहां पे आ गया। इसका मतलब इसने कवर किया हुआ कितना?
distance equals to the circumference, अपने सरकमफ्रेंस के बराबर लॉन्गिट्यूडनल डिस्टेंस कवर किया है। यानी कि लॉन्गिट्यूडनल डिस्टेंस बराबर होता है आपका सरकमफ्रेंशियल, यानी कि सरकमफ्रेंस के, ठीक है। तो सरकमफ्रेंस और लॉन्गिट्यूडनल डिस्टेंस बराबर होता है एक नॉर्मल कंडीशन में, यानी कि एक रोटेशन में टायर कवर करेगा अपने सरकमफ्रेंस के बराबर का डिस्टेंस। बहुत बढ़िया। लेकिन अगर हम बात करें हमारे स्लिप कंडीशन की, कि टायर स्लिप कब हुआ, तो स्लिप के केस में क्या होता है कि आपका जो टायर था, आपका जो ये टायर है, स्लिप कंडीशन में बता रहा हूं, सेम टायर है, सेम डायमीटर कैपिटल डी है। अब इसने एक रोटेशन में, अपने एक रोटेशन में क्या किया, अपना जो लॉन्गिट्यूडनल डिस्टेंस था वो कम कवर किया, यानी कि सिर्फ और सिर्फ ये यहीं तक पहुंच पाया, यानी कि इसका जो लॉन्गिट्यूडनल डिस्टेंस कवर्ड हुआ वो कम हुआ इसके सरकमफ्रेंशियल डिस्टेंस से, यानी कि टायर अपनी जगह पर कुछ देर घूम गया और फिर आगे गया। इसको बोलेंगे हम स्लिप कंडीशन, इसको बोलेंगे स्लिप। आप लोगों ने वो देखा होगा कार्टून नेटवर्क वगैरह पे या कार्टून में ऐसा केले का छिलका होता है, तो उस पर वो टॉम एंड जेरी आता था ना, उसमें टॉम क्या करता था, वो केले के छिलके पे आता था और वो ऐसे ऐसे अपनी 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 ही जगह पे ऐसा ऐसा करके स्लिप होने लगता था, राइट। ये उसी तरह से है कि गाड़ी का टायर एक ही जगह पे घूम रहा है, या कभी आपने देखा हो बर्फ में फंस गई गाड़ी, या कभी आपने देखा हो कीचड़ में फंस गई गाड़ी, तो जब मड में फंसती है गाड़ी तो उसकी वजह से क्या होता है, एकदम से इस तरह से टायर घूमने लग जाता है, ठीक है, घूमने लग जाता है। ये होता है आपके स्लिप में, when revolves more than corresponding longitudinal movement along the road, कि उसने रोटेशन ज्यादा कर दी, सेम लॉन्गिट्यूडनल डिस्टेंस अगर इसको कवर करना था तो उसने रोटेशन एक रोटेशन से ज्यादा कर दी। ये बात समझ आई सबको? किसी को कोई डाउट? किसी को कोई भी डाउट हल्का सा भी आप बता सकते हो अगर किसी को कोई डाउट है तो, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका स्लिप कंडीशन। अगर हम स्किड की बात करें तो स्किड में उल्टा है, स्किड में जस्ट इसका ऑपोजिट होता है कि मान लो अगर ये हमारे पास डी डाया का टायर है, ठीक है, और इसने क्या किया, इसने अपने एक रोटेशन से पहले ही पाई डी डिस्टेंस कवर कर दिया, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि गाड़ी का जो टायर था वो रोटेट उतना ज्यादा नहीं हुआ जितना उसने लॉन्गिट्यूडनल डिस्टेंस कवर कर लिया, ठीक है। अभी यहां पे ना कारपेट है, नहीं तो मैं करके दिखाता आपको, ऐसे ऐसे आता और मैं ऐसे स्किड मार देता, ठीक है। तो वो होता है स्किड, आपने स्कूल में भी किया होगा, ऐसे ऐसे भागते भागते जाते होगे और एकदम से ऐसा स्किड कर देते होगे, ये स्कूल टाइम में हमने बहुत किया है, राइट। तो ये हो गया स्लिप और स्किड का कॉन्सेप्ट, नन्ना सा कॉन्सेप्ट है, छोटा सा कॉन्सेप्ट है, बस पता होना चाहिए।
अब ये जो फ्रिक्शन डेवलपमेंट हो रही है इसका कारण क्या है? कारण तो ठीक है पता है, लेकिन इसको कौन कौन सी चीजें अफेक्ट करती हैं वो फटाफट से समझते हैं। सबसे पहला पॉइंट है कंडीशन ऑफ पेवमेंट, वेट और ड्राई। देखो वेट और ड्राई पेवमेंट, अगर आपसे कोई पूछता है कि ये बताइए वेट या ड्राई कौन सी कंडीशन में टायर बेटर फ्रिक्शन डेवलप करेगा, तो आप कहना सवाल अधूरा है मेरे दोस्त, क्योंकि इसमें आपको ये बताना पड़ेगा, यानी कि जो भी आपसे सवाल पूछ रहे हैं उनको ये बताना पड़ेगा कि टायर नया है या पुराना। ऐसा क्यों बोल रहे हो आप सर? क्योंकि नया टायर जो होता है वो वेट सरफेस पे अच्छा परफॉर्म करता है, और जहां पुराना टायर जो होता है वॉर्न ऑफ होता है, जिसके ऊपर से जो ट्रेड्स होते हैं वो मिट चुके होते हैं, वो ज्यादा बेहतर परफॉर्म करेगा जब भी कभी ड्राई कंडीशन होगी। ठीक है, आपने कभी टायर देखा, कभी एड देखा है CEAT tyre, MRF tyre, JK tyre, इनका कभी भी एड आप देखोगे आप हमेशा नोटिस करेंगे कि इनका जो एडवर्टीजमेंट है उसमें जो भी व्हीकल ये यूज करते हैं वो व्हीकल या तो एक वेट रोड पे चल रहा होता है या फिर ऑफ रोड चल रहा होता है, यानी कि मिट्टी में चल रहा होता है। अगर आपने ध्यान से देखा होगा, ऑब्जर्व करना, एक ऐड भी आया था सीएट का था, किसका था, बाइक वाला आ रहा होता है, उसके सामने एक बंदा फोन पे इस तरह से आ रहा होता है, उसको ऐसे करके हाथ दिखा देता है, उस टाइम बारिश हो रही होती है। ऐड में आपको याद होगा अपोलो टायर्स I guess, वो ऐड अपोलो टायर्स का था। ठीक है, तो आपको समझ आया होगा कि मैं किस तरह के रेजिस्टेंस की यहाँ पे बात कर रहा हूँ। ठीक है, चाहे तो thank you so much. आगे बढ़ेंगे हम लोग, उसके बाद आता है आपका स्मूथेंड और रफ, ऑयल स्पिल्ड मड और ड्राई सैंड। अगर आपने बचपन में कभी भी साइकिल चलाई है तो सबके, मैं सबके कह सकता हूं भाई, मोस्टली हर किसी के नी पर साइकिल से गिरने का निशान जरूर होगा। और वो कैसे होता है कि जब भी आप एक कर्व पे साइकिल मोड़ते थे वहां पे पड़ी होती थी थोड़ी सी सैंड, और उस सैंड पे आपकी साइकिल कर जाती थी स्किड और आप गिरे थे। कौन कौन गिरा है जल्दी बता दो जरा फटाफट से, quickly everyone in the comment box. बहुत लोग गिरे हैं भाई, मेरे तो बहुत निशान है। ठीक है, मैं तो बहुत ही ज़्यादा गिरा हूँ क्योंकि हमारे कॉर्नर वाले घर में कंस्ट्रक्शन चल रहा था, उसके चक्कर में बहुत गिरा मैं, राइट। तो हुआ क्या इससे, हुआ ये कि सैंड होने से या ऑयल स्पिल हो जाने से फ्रिक्शन डेवलपमेंट जो था, रेजिस्टेंस जो था वो कम हो जाता है। तो ये चीज़ यहाँ से हमें पता चलती है। आगे आता है एक्सटेंट ऑफ ब्रेक एप्लीकेशन और ब्रेक एफिशिएंसी। जाहिर सी बात है, अगर मान लो आपकी ब्रेकिंग एफिशिएंसी या ब्रेक जो है आपका उसकी एफिशिएंसी कम है तो फ्रिक्शन का जो डेवलपमेंट है वो भी कम ही होने वाला है। ठीक है, इसका एक एग्जाम्पल मैंने आप लोगों को बहुत बार दिया भी है, क्या याद है आप लोगों को वो स्टोरी बचपन वाली मेरी जिसमें हम स्टॉपी मारते हैं, मैं और मेरा दोस्त, मैंने आपको ज़रूर बताई होगी। तो आपको वहां से पता है कि भाई एक्सटेंट ऑफ ब्रेक एप्लीकेशन का मतलब है कि अगर एप्लीकेशन ऑफ ब्रेक या एफिशिएंसी ऑफ ब्रेक कम है तो आपका स्किड रेजिस्टेंस भी ऑटोमेटिकली कम ही डेवलप होगा। आगे बढ़ेंगे, अकॉर्डिंग टू IRC देखो यहाँ पे दो तरह के फ्रिक्शन डेवलपमेंट आ रही है। पहला आएगा लॉन्गिट्यूडनल फ्रिक्शन। जब भी कभी गाड़ी आपके लॉन्गिट्यूडनल मोशन में मूव करेगी, लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में मूव करेगी, उस टाइम पे एक्सपीरियंस करेगा एक लॉन्गिट्यूडनल फ्रिक्शन, जिसकी जो वैल्यू है वो इंडियन रोड कांग्रेस ने बताई है कि वो 0.35 से 0.40 तक आप ले सकते हो जब भी आप कभी डिजाइनिंग कर रहे होगे स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस का, या किसी भी कंपोनेंट में अगर लॉन्गिट्यूडनल डिस्टेंस की वैल्यू आपको चाहिए तो आप 0.35 से 0.4 के बीच में ले सकते हो। अलग अलग वेलोसिटी के अकॉर्डिंग अलग अलग रेजिस्टेंस की वैल्यू होती है, बट 0.35 से 0.4 के बीच में ही होती है जो भी होती है। इसके अलावा लेटरल फ्रिक्शन, गाड़ी कभी भी कर्व पे मुड़ती है, अगर गाड़ी कभी भी अगर कर्व पे मुड़ती है तो उसको बाहर की तरफ जाने का मन करता है। कभी देखा आपने, गाड़ी चल रही है, बस चल रही है और कुछ भी चल रहा है जैसे मान लो, और आप बैठे हो और गाड़ी इधर मुड़ जाए, जैसी गाड़ी राइट को मुड़ेगी आपकी बॉडी लेफ्ट में चली जाएगी। या कोई भी सामान बस में अगर रखा होता है ऊपर की तरफ, जैसे ही बस राइट मुड़ती है, कभी कभी आपने देखा होगा कि सामान नीचे गिर जाता है। कभी कभी आपने देखा होगा कि सामान जो है वो नीचे गिर जाता है। अब वो सामान क्यों गिरता है? क्योंकि हमारा जो सामान है, हमारी जो बस है, वो सब के सब बाहर की तरफ जाना चाहते हैं, क्योंकि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स भी तो हमने पढ़ा था ना, उसका भी तो कहीं पे यूज़ होगा कि नहीं होगा, कि बस एग्जाम देने के लिए पढ़ा था। उसकी वजह से हमारा जो सामान है सारा का सारा, इवन बस भी, वो आउटर डायरेक्शन में जाने की कोशिश करती है। लेकिन कोई है जो हमें बाहर जाने से रोकता है, लेकिन कोई है जो हमारी बस को बाहर जाने नहीं देना चाहता है, और वो है लेटरल फ्रिक्शन। और लेटरल फ्रिक्शन की जो वैल्यू होती है वो इंडियन रोड कांग्रेस ने आपको बताई थी 0.15 होती है। कोई भी स्पीड हो, कुछ भी हो, 0.15 ही आपको हमेशा लेनी है। आगे बढ़ेंगे, अगला हमारा कॉन्सेप्ट आता है पेवमेंट अनइवननेस का। इसको मैं थोड़ा प्रैक्टिकली बताता हूँ कैसे काम करता है और कहाँ पे इसको यूटिलाइज किया जाता है ऑन the field practically. मतलब तो जैसे फॉर एग्जांपल मान लो NHAI decide करते हैं कि उनको एक पर्टिकुलर जगह पे एक रोड बनाना है, फॉर एग्जांपल, या जो भी वहाँ की अथॉरिटी है वो डिसाइड करते हैं कि रोड बनाना है। उन्होंने टेंडर दिया या उन्होंने टेंडर पास किया और पता चलता है कि भाई वो टेंडर मिलता है XYZ company को। अब वो XYZ company उस रोड को बनाना शुरू करती है। अब ऐसा नहीं होता कि बस कंपनी को दे दिया कि भाई हाँ ठीक है बनाओ आप, और उसके बाद NHAI officials जो हैं वो चेक भी ना करें। जाहिर सी बात है डिलीवरी लेने से पहले, जी हाँ डिलीवरी देते हैं रोड की भी, डिलीवरी लेने से पहले उनको चेक करना पड़ेगा कि जो रोड है वो सेटिस्फैक्ट्री है भी या नहीं फॉर the usage, right. उसमें मटेरियल कौन सा यूज किया गया है, जो बोला गया है वही यूज किया है या कोई और यूज किया है। तो देखो यहाँ पे मटेरियल यूज किया है कौन सा किया है, कितना आपको उसमें ग्रेडेशन कितनी है, कोर्स एग्रीगेट कितना है, फाइन एग्रीगेट कितना है, फिलर कितना है, बिटुमिन कितना है, ये सारी की सारी चीजें पता चलती है कोर कटिंग करके। कोर कटिंग करते हैं बनी बनाई रोड में से, फिर उसको बेंजीन में डालते हैं, पहले उसको पहले उसकी आप निकालते हो स्पेसिफिक ग्रेविटी, उसके बाद उसको बेंजीन में डालते हैं जिससे कि सारा का सारा बिटुमिन है वो बिटुमिन निकल जाए, और बिटुमिन ही था जिसने सबको बांध के रखा था। अब जैसे ही बिटुमिन निकल गया, सारे मटेरियल को सीविंग के थ्रू अलग अलग ग्रेड्स में डिवाइड कर देंगे और पता चल जाएगा कि कोर्स कितना था, फाइन कितना था। ये हो गया मटेरियल के लिए। लेकिन रोड का जो सरफेस है क्या वो सेटिस्फैक्ट्री है, उसको समझने के लिए हम फाइंड आउट करते हैं अनइवननेस इंडेक्स। अब बहुत आसान भाषा में बता दो सर, अनइवननेस इंडेक्स होता क्या है, मैं बताता हूं, मैं इसीलिए आया हूं। देखो अब बात करते हैं अनइवननेस। अभी तक सही चल रहा है, मजा आ रहा है, एकदम फील आ रहा है, फुल पावर। सेशन को शेयर कर देना और सब्सक्राइब कर देना चैनल को अगर मज़ा आ रहा है तो, ठीक है। और कंसेप्ट एकदम घुस रहा है दिमाग में, डाउट आए कहीं पे तो मेरे से डाउट पूछना, ठीक है। पहले डाउट क्लियर करेंगे, आगे बढ़ेंगे उसके बाद। देखो मान लो एक रोड है हमारे पास कुछ इस प्रकार से, ठीक है। अब ये रोड है और ये रोड जो है वो है 100 किलोमीटर की, मान लो, चलो अभी के लिए। अभी अगर हम इसका सरफेस देखेंगे तो हमको लगेगा हाँ ठीक है स्मूथ है, क्या दिक्कत है इसमें, तो कुछ ऐसा प्रॉब्लम दिख नहीं रही है। थोड़ा सा माइक्रोस्कोपिक लेवल पे चलते हैं और 1 किलोमीटर स्ट्रेच का रोड लेते हैं, थोड़ा सा माइक्रोस्कोपिक लेवल पे चलेंगे तो हमें जो रोड है वो कुछ इस तरह से नजर आती है, कुछ इस तरह से। इसके अंदर कुछ वर्टिकल अनड्यूलेशंस हैं, ठीक है। एक बार उनको देखते हैं। जैसे मान लीजिए ये वाला जो वर्टिकल अनड्यूलेशन है इसकी वैल्यू थी 1.5 mm, मतलब डेप्थ इसकी थी 1.5 mm। ये वाला जो वर्टिकल अनड्यूलेशन था इसकी थी मान लो 0.5 mm, और इसके बाद वाला जो वर्टिकल अनड्यूलेशन था मान लीजिए उसकी डेप्थ थी 2 mm वर्टिकल, ठीक है। अब अगर मैं क्यूमुलेटिव बात करूं इस पूरे की तो ये कितना हो जाएगा 1.52 और ये 4 mm, और ये पूरा जो स्ट्रेच था वो था मान लीजिए 1 किलोमीटर का, 1 किलोमीटर का स्ट्रेच था। तो हमें यहां से एक चीज पता चल जाती है कि 1 किलोमीटर में कुल कितना वर्टिकल अनड्यूलेशन था, कुल 4 mm का। तो अनइवननेस इंडेक्स जो हो गया यहाँ पे वो हो गया 4 mm पर किलोमीटर, ठीक है। 1 किलोमीटर में 4 mm का आपका वर्टिकल अनड्यूलेशन था। ये चीज मुझे यहां से पता चल गई। अब पहली बात तो ये पता चलेगा कैसे, ये पता चलेगा with the help of bump integrator. इसको बोलते हो आप बम्प इंटीग्रेटर। इसको आप किसी भी व्हीकल के पीछे अटैच कर सकते हो। एक बस व्हीकल स्पेसिफाइड होता है पहले से, पर ऐसा नहीं है कि उसी के पीछे लगेगा, लग सकता है दूसरी गाड़ियों के पीछे भी, ठीक है। और इसको बनाया था किसने, CRRI, जिसके बारे में आपने अब तक पढ़ा था जब हमने IRC बताया था, IRC क्या होता है, CRRI क्या होता है, उस टाइम देखा था हमने। अब बात करते हैं यहाँ पे कि ये अनइवननेस इंडेक्स क्या पूरे वर्ल्ड में काम करता है? नहीं, इंडिया में करता है। इंडिया में अनइवननेस इंडेक्स बोलते हैं, बाहर इस सेम चीज को बोलते हैं इंटरनेशनल रफनेस इंडेक्स। क्या बोलते हैं? International roughness index. क्या बोलते हैं? International roughness index. Titu मामा की याद आ गई थी मुझे, इसलिए मैं बार बार बोलने लगा, ठीक है। तो IRI और अनइवननेस इंडेक्स में क्या रिश्ता है, वो रिश्ता कुछ इस तरह से है, देख सकते हो, इसमें समझाने वाला कुछ भी नहीं है, जो रिश्ता है सो है। मैं इसको तो मतलब डिराइव हुआ नहीं है, ये जो दे दिया वो रख लिया हमने, ठीक है सर। तो ये तो हो गया आपका वर्टिकल अंडुलेशन पर किलोमीटर के हिसाब से हमने निकाल लिया यहाँ पे क्या, अनइवननेस इंडेक्स। अब अनइवननेस की वैल्यू के हिसाब से पेवमेंट टाइप भी हमें बताया गया है। सबसे बढ़िया होता है अगर 1500 mm पर किलोमीटर से कम आपके अनइवननेस इंडेक्स है तो हम कहेंगे उसको बहुत बढ़िया, पास, ठीक है। और अगर मान लो 3500 के ऊपर है, 3550 से ऊपर है तो बेकार। वैल्यू याद रखनी है क्या, रख लेना, ज़्यादा मतलब बहुत ज़रूरी नहीं है, बट बिल्कुल भी ऐसा नहीं कि छोड़ ही दो। आगे बात करते हैं, आगे बात करते हैं, ठीक है। आगे है हमारे पास क्रॉस स्लोप और कैम्बर। देखो ये जो कैम्बर होता है क्या होता है कि जो रोड है, ध्यान से देखो यहाँ पे, ये जो रोड है ये ऐसा नहीं है कि बिल्कुल स्ट्रेट है, ये स्ट्रेट नहीं है। यहाँ देखो ये स्ट्रेट नहीं है, इसमें एक कर्व है इस तरह से, ठीक है, इसमें एक कर्व है। क्यों देना है कर्व, स्ट्रेट रोड क्यों नहीं बना रहे, मस्त मजा आएगा स्ट्रेट रोड रहेगी तो। वो इसलिए नहीं बना रहे क्योंकि देखो क्या हुआ था एक बार, बिटुमिन और पानी बहुत अच्छे दोस्त हुआ करते थे, बहुत बड़े दोस्ती थी इनकी। पानी ने एक बार बिटुमिन से उधार ले लिया, कुछ 100-200 रुपये का पैसे का उधार ही था। और एक दिन बिटुमिन ने पानी को बोला कि मेरा उधार वापस दो, मेरा पैसा वापस दो, है ना। तो पानी ने बोला नहीं दूंगा, मैं क्यों दूं, है ना। उस दिन से पानी और बिटुमिन इनके बीच हो गई दुश्मनी, और तब से लेके आज तक ये दुश्मनी बरकरार है। ये दोनों मिल नहीं सकते, और अगर मिल सकते हैं तो ज़्यादा देर तक साथ में रह नहीं सकते, क्योंकि बिटुमिन को पानी जो है वो ख़राब कर सकता है। इसीलिए हम चाहते हैं कि इस रोड के ऊपर पानी ज़्यादा टाइम तक ना रुके, और पानी ज़्यादा देर तक ना रुके इस वजह से हमने रोड को स्ट्रेट ना करके इसमें एक हल्का सा कर्व दे दिया, जिससे कि जैसे ही पानी आए, बारिश का पानी आए, या कोई मान लो पोछा लगा रहा था उसने पानी डाल दिया रोड पे, कुछ भी पानी अगर इस रोड पे आए तो वो पानी साइड से बहता हुआ, कैसे बहता पानी, ऐसे बहता हुआ इन ड्रेन्स में चला जाए, ठीक है, जिससे कि बिटुमिन और पानी ज़्यादा टाइम तक साथ में ना रह पाए, ठीक है सर। तो ये रीज़न है कि कैम्बर हम क्यों देते हैं। समझ आया सबको? कमेंट बॉक्स में बता दो ज़रा फटाफट। सर पीडीएफ मिल जाएगी? हाँ हाँ, मैं बताया था, स्टार्टिंग बताया था, पीडीएफ दूंगा मैं आपको इस सेशन की, असाइनमेंट दूंगा इस सेशन से रिलेटेड। क्वेश्चंस तो हम साथ में साथ करते रहेंगे, अभी कुछ ऐसा आया ही नहीं है जिसका सोल्यूशन हो, ठीक है, अभी तक आया ही नहीं है जिसका सोल्यूशन कुछ। आईआरआई का फॉर्मूला जगदीश, ये बेसिकली क्या है कि रिलेशन है आईआरआई और यूआई के बीच का, that is it.
ठीक है। चलिए very good Bhagyashree and Lucky, आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब ये देखो कुछ नहीं है, हमने स्लोप दी नहीं है इसमें। अब इस स्लोप को आप परसेंटेज में रिप्रेजेंट कर सकते हो, आप 1 in n में रिप्रेजेंट कर सकते हो, तो वो तो बस लिख दिया है इसमें, एज इन कुछ इतना बड़ी बात है नहीं, सेम चीज़ ही है। अच्छा, रिकमेंडेड वैल्यू है कुछ कैम्बर की कि कितनी देनी चाहिए। अब देखो एक बात तो ये है कि हर मटेरियल पानी से जब कांटेक्ट में आता है तो अलग तरीके से रिएक्ट करता है, अलग तरीके से बिहेव करता है, ठीक है। तो इसीलिए हर अलग अलग मटेरियल के हिसाब से अलग अलग वैल्यू होगी कैम्बर की, नंबर 1। नंबर 2, इंडिया में अलग अलग जगहों पे अलग अलग इंटेंसिटी की बारिश होती है इरिगेशन में, आप लोगों को मैं बताया था पहले भी, है ना। तो इसी वजह से हमें दो कैटेगरी, एक हैवी रेनफॉल और एक लो रेनफॉल रीजन के अकॉर्डिंग हमने कैम्बर की मिनिमम वैल्यू जो है वो यहाँ पे रिकमेंडेड वैल्यू जो है वो यहाँ पे कंसिडर करी है, इंडियन रोड कांग्रेस ने हमको दी है। सर ये याद रखनी है, ये याद रखनी है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये याद रखना इंपॉर्टेंट है। वैल्यू मैंने यहाँ लिख दी है। कंक्रीट, सीमेंट कंक्रीट रोड होगी तो वहां पे आपको हैवी रेनफॉल में 2%, लो रेनफॉल में 1.7% का आपको प्रोवाइड करना पड़ेगा कैम्बर, ठीक है। जब ये परसेंटेज की बात, मतलब ये स्लोप है किधर, तो ये स्लोप बेसिकली ये है, मैं यहाँ पे दिखाई देता हूँ आपको, कहाँ गया, कहाँ गया, ये रहा। 1 in n में देखोगे तो इस तरह से आ रहा है, स्लोप देखोगे तो इस तरफ से आएगा, राइट। तो इस तरह से आपका ये स्लोप रहता है कैम्बर का। अब कैम्बर में भी मैंने कुछ छोड़ दिया बीच में, रुकना। हाँ देखो अभी क्या है ना कि आपने अपने पेवमेंट पे तो दे दिया कैम्बर, पानी जो है वो पेवमेंट से तो निकल गया, लेकिन पेवमेंट के लेफ्ट राइट में आपके पास एक और चीज़ होती है जिसको आप क्या बोलते हो, जल्दी बता दो कमेंट बॉक्स में। जब भी कभी आपको गाड़ी बीच में रोकनी होती है तो आप उस कंपोनेंट के ऊपर गाड़ी अपनी पार्क कर देते हो, टेम्पररी पार्क कर सकते हो आप उसके ऊपर। जल्दी से बता दो उसको हम क्या बोलते हैं। आपके कैरिज वे का पार्ट है, लेफ्ट साइड या राइट साइड में हमेशा आपको मिल जाएगा, पेव्ड या अनपेव्ड भी हो सकता है। जल्दी बताओ कमेंट बॉक्स में, इतनी देर से मैं बोले जा रहा हूँ, मेरे पीछे लिखा हुआ है, पढ़ के बता दो। <laughs> हाँ जी, उसको बोलते हैं शोल्डर, ठीक है। तो पानी क्या है ना, पानी रोड से तो निकल जाएगा पर फिर शोल्डर पे आके रुक जाएगा। शोल्डर पे आके रुकने का मतलब अगर शोल्डर अनपेव्ड है जो ज़्यादातर होता है, वहाँ से सीपेज शुरू हो जाएगा, सीपिंग शुरू हो जाएगी, पानी अंदर जाएगा, पानी अंदर जाएगा तो रोड की फाउंडेशन तक पहुँच सकता है, सॉइल सबग्रेड तक पहुँच सकता है। अगर गलती से भी सेटलमेंट हो गया तो सेटलमेंट के कारण पूरा का पूरा जो रोड है ऊपर का वो आपका फेल कर जाएगा, जैसे कोई भी हैवी व्हीकल या रिपीटेड लोड उस पर लगाया जाएगा। तो क्या करना है, करना कुछ नहीं है, कैम्बर दिया था ना रोड में, जितना भी रोड में कैम्बर दिया है उससे 0.5% ज्यादा, मतलब अगर 2% का कैम्बर है पेवमेंट में तो 2.5% का आपको कैम्बर प्रोवाइड करना है आपके क्रॉस स्लोप में, यानी कि नहीं सॉरी क्रॉस स्लोप बोला, शोल्डर में, क्रॉस स्लोप तो कैम्बर ही हो गया। तो कैम्बर आपको प्रोवाइड करना है शोल्डर में कितना, 0.5% ज्यादा। स्टीपर लिखा होगा यहाँ पे कहीं, स्टीपर, स्टीपर का मतलब ज्यादा, 2% अगर उसमें दिया है आपने रोड में तो 2.5 शोल्डर में, 1% दिया है तो 1.5 शोल्डर में, 3% दिया है तो 3% तो नहीं, अगर मान लो 1% अगर दिया है, 1% अगर मैंने पेवमेंट में दिया है तो शोल्डर में कितना होगा, जल्दी बता दो value of cross slope, quickly quickly. फिर आता है आपके सामने अलग अलग प्रकार के कैम्बर, बट उससे पहले मुझे जवाब दे दो वो कैम्बर वाला, फुल पावर एकदम। शेयर ही नहीं किया सेशन मेरा किसी ने, सही बात नहीं है, बड़ी नाइंसाफी है ये तो। ड्रिंक्स ब्रेक, बढ़िया बढ़िया, 1.5%। आगे बढ़ते हैं, ठीक है सर, आगे बढ़ेंगे। अलग अलग प्रकार के कैम्बर है हमारे पास। सबसे पहले टाइप ऑफ कैम्बर में स्ट्रेट लाइन कैम्बर बहुत कॉमन है, बहुत बार यूज़ किया जाता है। बहुत ज़्यादा तेज़ अगर ट्रैफिक है तो उस टाइम पे इसको थोड़ा सा जो है आप बताओ कंसिडर करोगे या अवॉइड करोगे। दो तरह के होते हैं आपके पास, एक कैम्बर होता है आपका स्ट्रेट लाइन, एक होता है आपका पैराबोलिक। पैराबोलिक यूज़ होता है फास्ट मूविंग के लिए और ये वाला प्रिफर्ड होता है स्लो मूविंग ट्रैफिक के लिए, ठीक है। लेकिन क्योंकि हमारे पास रोड पर दोनों तरह का ट्रैफिक रहता है तो इसीलिए हम यूज़ करते हैं कंबाइंड, दोनों का कॉम्बिनेशन होता है स्ट्रेट का और पैराबोलिक का, ठीक है। यहाँ पे एक ही चीज़ इंपॉर्टेंट है कैम्बर के जो टाइप्स हैं उसमें कि क्राउन की हाइट कितनी है, हाइट ऑफ क्राउन। ये क्राउन किधर होता है? क्राउन होता है इधर टॉप पे, ये होता है हाईएस्ट पॉइंट ऑफ रोड आपका क्राउन होता है। तो ये वैल्यू कितनी है ये आपसे पूछी जा सकती है। चाहे तो आपके पास स्ट्रेट लाइन कैम्बर हो, चाहे तो आपके पास पैराबोलिक कैम्बर हो, दोनों के केस में what is the value, क्या वैल्यू होती है आपकी। तो देखो W/2N, सीधी सीधी बात है, W/2N हो जाता है आपका स्ट्रेट लाइन कैम्बर के केस में। Y is equals to W/2N, Y max या क्राउन जो भी लिखना है, W/2N, right. N यहाँ पे जो आपने स्लोप दी हुई है वो है 1 in N, W width of the pavement है। अब यहीं अगर हम बात करें पैराबोलिक, तो पैराबोलिक में तो आप लोगों को इक्वेशन भी पता है आपकी जो पैराबोला की 2x² by NW, Y बराबर 2x by NW square. हाँ, अब इसमें एक चीज़ देखो, x जो है वो आप यहाँ से मेजर कर रहे हो इस जगह से, ठीक है। अगर मुझे इस पॉइंट का हाइट निकालना है तो W का वैल्यू कितना होगा बताइए, ये W का वैल्यू कितना होगा अगर इस पॉइंट का मुझे हाइट निकालना है? W का वैल्यू हो जाएगा W/2, ठीक है, x का वैल्यू, सॉरी x का वैल्यू हो जाएगा W/2, यहाँ पे रख दो तो ये हो जाएगा W square, नीचे 4 आ जाएगा, NW, 2 से ये 2 गया, W से ये W गया, बचा W/2N। ये तो पहले भी देखा था कहीं पे हमने, कहाँ देखा था पहले हमने, पहले देखा था, यानी कि हमने यहाँ पे, तो वो एक ही बात है। देखो यहाँ पे अगर आप देखोगे दोनों में सेम चीज़ क्यों आ रही है, क्योंकि देखो अगर मैं यहीं पे हाईलाइट करूँ आपसे स्ट्रेट लाइन कैम्बर को सेम स्लोप का, तो यहाँ पे तीन पॉइंट्स ऐसे हैं जहाँ पे सेम चीज़, ठीक है। यहाँ पे अगर आप तीन पॉइंट देखोगे वो कोइंसाइड होते हैं, वो कोइंसाइड होते हैं किस पे, वो कोइंसाइड होते हैं आपके चाहे स्ट्रेट लाइन कैम्बर हो चाहे पैराबोलिक कैम्बर हो, वो होता है स्टार्टिंग पॉइंट, एंड पॉइंट और आपका क्राउन वाला जो पार्ट है यानी कि मिड पॉइंट। ये तीन पॉइंट आपके यहाँ पे कोइंसाइड हो रहे हैं, इसीलिए W/2N highest आपकी जो हाइट थी वो थी स्ट्रेट लाइन कैम्बर में भी और पैराबोला में भी सेम थी, इसी वजह से, ठीक है। How to find side height beside cone, देखो आपको जहां की भी हाइट चाहिए, जहां की भी, वो x की वैल्यू वही पुट कर दो, आपको वहीं की वैल्यू मिलेगी, ठीक है। अब यहाँ तक कि W/2 था इसलिए मैंने ये रखा, अगर आपको और आगे की निकालनी है तो आप अकॉर्डिंगली वैल्यू जो है वो पुट कर सकते हो। यहाँ पे x रखोगे, 0 रखोगे तो y 0 आ जाएगा, तो अकॉर्डिंगली जो जहाँ की भी आपको वैल्यू चाहिए, x की वैल्यू आपको पता होनी चाहिए कि आपको कितना दूर, कितने डिस्टेंस पे हाइट चाहिए था, तो वहाँ से आप वैल्यू निकाल पाओगे। आगे कॉम्बिनेशन हो जाएगा। हाँ, कैरिएज वे की बात करता हूँ, ये बार बार यूज होगा तो उसको एक बार ध्यान से समझ लेते हैं वंस एंड फॉर ऑल, बाद में इतना टेंशन लेनी है हमें, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं सिंगल लेन रोड। अगर आपके पास एक सिंगल लेन रोड है, उसमें और कोई लेन ऐड नहीं हुई है, सिर्फ और सिर्फ एक ही लेन है, तो उसकी जो थिकनेस होनी चाहिए, जो विड्थ होनी चाहिए रोड की, वो होगी 3.75 मीटर। और ये 3.75 मीटर क्यों रखते हैं, क्योंकि आपकी जो हाईएस्ट विड्थ हो सकती है किसी भी एक व्हीकल की वो हो सकती है 2.44 मीटर इंडियन रोड कांग्रेस के अकॉर्डिंग। इसीलिए मैक्स जो मिनिमम आपकी विड्थ है शोल्डर की वो 2.5 मीटर रखते हैं। क्यों? क्योंकि अगर उससे कम करा तो जब भी गाड़ी रुकेगी शोल्डर पे तो थोड़ी सी गाड़ी का जो पार्ट है वो रोड पर आ रहा होगा और वो हिंडर करेगा, वो इंटरफेयर करेगा हमारे ट्रैफिक के साथ, ठीक है। अब आगे बात करते हैं टू लेन अगर विदाउट रेज्ड कर्ब है, अगर रोड पे कर्ब नहीं यूज हुआ है तो ऐसे केस में आपका जो टू लेन के लिए होगा विड्थ वो होगा 7 मीटर और विद रेज्ड कर्ब में 7.5 metre. Intermediate carriage way except important, intermediate carriage जो हो गए आपके, आपने बहुत बार ऐसा देखा होगा रोड अपने शहर में आर्टेरियल स्ट्रीट्स हो गई आपकी या आपके सर्विस लेन हो गए, वहां पे आप देखोगे कि यार ये ना रोड सिंगल लेन से तो बड़ी है लेकिन डबल लेन से छोटी है, तो वो होती है इंटरमीडिएट कैरिएज वे। आपने ज़रूर अपने सिटी में देखा होगा इस चीज़ को। फिर मल्टी लेन, सबसे ज़्यादा मल्टी लेन पेवमेंट आपको देखने को मिलेगा, इसीलिए इसकी विड्थ जो है आपको पता होनी चाहिए 3.5 मीटर पर लेन होती है। सब लोग जो भी मुझे देख रहा है कमेंट बॉक्स में फटाफट से बता दो, अगर मेरे पास है 4 लेन, मेरे पास है 4 लेन, तो मेरे विड्थ ऑफ पेवमेंट कितनी हो जाएगी, विड्थ ऑफ पेवमेंट कितनी हो जाएगी, विड्थ ऑफ कैरिएज वे कितनी हो जाएगी, कमेंट बॉक्स में बता दीजिए सभी लोग, एवरीवन I want answer सभी लोगों का।
और यार सेशन को लाइक कर देना अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो, मज़ा ही आ जाएगा एकदम मज़ा। Answer from everyone, Chaitu, Jagdish, Bhagyashree, very good everyone, great. आगे बढ़ता हूँ, स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस पे आते हैं। एक काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट जिससे सवाल लगातार बार बार आ रहा है, तो हम क्यों ना इसको पढ़ लें, ठीक है। तो स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस क्या होता है इसको एक बार जान लेते हैं कि ज़रूरी है क्यों, पहली बात तो ये जान लो। देखो होता क्या है, स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस है क्या? तो स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस का मतलब बड़ा आसान है कि रुकने के लिए, गाड़ी को रोकने के लिए आपके पास कितना साइट डिस्टेंस होना चाहिए, यानी आपको कितनी दूर तक का दिखता होना चाहिए ताकि आप अपनी गाड़ी को सेफली रोक पाएँ किसी भी एक ऑब्जेक्ट से कोलाइड होने से पहले। तो जैसे एक एग्जांपल देता हूँ, ये मेरी सोसाइटी का एग्जांपल है, आपको मैं पहले भी बता चुका हूँ। यहाँ पे क्या है, मेरी जो सोसाइटी है उसमें एक दिक्कत है, एक एरिया है वहाँ पे ये चीज़ होती है, एक पर्टिकुलर रीजन है हमारे यहाँ। देखो वहाँ पे रोड क्या है ना, कुछ इस तरह से है, ठीक है। यहाँ पे घर है, यहाँ पे घर है, मतलब ऊंची ऊंची बिल्डिंग्स हैं, ऊंची ऊंची बिल्डिंग्स हैं इधर उधर। अब देखो जैसे मान लो एक गाड़ी है वो यहाँ खड़ी हुई है, पार्कड है, ठीक है, एक गाड़ी यहाँ पे पार्कड है और दूसरी गाड़ी जो है वो यहाँ से आ रही है। जो गाड़ी चल रही है इसको मैंने ए नाम दिया है और जो गाड़ी पार्कड है उसको मैंने बी नाम दिया है, ठीक है सर। अब देखो मान लो इस रोड की जो भी वेलोसिटी है, डिज़ाइन वेलोसिटी है, उसके अकॉर्डिंग जो इस पर्टिकुलर व्हीकल ए के लिए, यानी कि व्हीकल ए का जो स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस आया, कुछ भी होगा, अभी मैं रैंडमली बोलता हूं, फॉर एग्जांपल है 50 मीटर, कुछ भी हो सकता है, ये सिर्फ एग्जांपल है। इस रोड के वेलोसिटी के हिसाब से, डिज़ाइन वेलोसिटी के हिसाब से हमारी गाड़ी के पास जो स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस होनी चाहिए वो है मान लो 50 मीटर फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। आप ध्यान से सुनना, अभी हमारी गाड़ी जो गाड़ी बी है उससे फॉर एग्जाम्पल 100 मीटर दूर है, कितना, 100 मीटर है। तो गाड़ी आगे बढ़ रही है क्योंकि गाड़ी ए चल रही है। जब वो यहां पे आएगी, अब गाड़ी ए और गाड़ी बी के बीच में ठीक 50 मीटर का डिस्टेंस बचा हुआ है। अगर हमारा व्हीकल ए अभी के अभी ब्रेक लगा दे या अभी के अभी अपना ब्रेक लगाने का प्रोसेस शुरू कर दे, तो क्या ए और बी कोलाइड होने से बच सकते हैं या नहीं, बता दो कमेंट बॉक्स में। दोनों के बीच में एकदम 50-51 मीटर का डिस्टेंस अभी बचा हुआ है। गाड़ी की जो स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस है हमारे व्हीकल ए की वो 50 है इस रोड के हिसाब से। क्या ये कर पाएंगे? सलमान भाई नहीं अभी तक आ रहे हैं, आ रहे। सलमान भाई को मैंने फ़ोन किया, बात हुई थी उनसे, अभी आएंगे। बिल्कुल सही, कोलिजन बच सकता है, अभी इनमें कोई भी कोलिजन नहीं होगा। लेकिन व्हीकल ए को पता कैसे चलेगा कि व्हीकल बी वहां पे पार्कड है? क्या इस पर्टिकुलर मोमेंट पे व्हीकल ए को व्हीकल बी दिख रहा है?
नहीं दिख रहा, दिख ही नहीं रहा। व्हीकल ए को व्हीकल बी कब दिखेगा? जब व्हीकल ए इस जगह पे आ जाएगा। जब व्हीकल ए इस पोजीशन पे होगा तब उसको व्हीकल बी नजर आएगा। लेकिन अब अगर व्हीकल ए अपनी गाड़ी को रोकना चाहेगा तो क्या उसके पास sufficient stopping sight distance available है? यस और नो? बिल्कुल नहीं है। इसी वजह से यहाँ पे क्या होगा, कोलिजन होगा, एक्सीडेंट हो जाएगा। ये कारण है कि क्यों हमेशा हर वक्त यहाँ पे स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस रोड पे, पूरी रोड पे हर वक्त हमेशा स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस अवेलेबल होना चाहिए। ये तो हो गया रीजन कि स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस चाहिए क्यों। अब समझते हैं कि ये होता क्या है। तो देखो, जैसे मान लो ये हमारी एक व्हीकल है और इसका जो स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस है ताकि ये इस कोन से जो है टकराने से बच जाए, वो इतना ही है अभी, ठीक है। यहाँ से लेकर के ये इसका एसएसडी है। अब एसएसडी के अंदर ना दो डिस्टेंसेस होते हैं। एसएसडी के अंदर दो डिस्टेंसेस कंसिडर करने होते हैं। पहला डिस्टेंस होता है लैग डिस्टेंस और दूसरा होता है ब्रेक डिस्टेंस। क्या होता है लैग, क्या होता है ब्रेक, देखते हैं। गाड़ी चल रही है नॉर्मल, अपना रोड पे गाड़ी चल रही है, बढ़िया एकदम, कोई दिक्कत नहीं है, मजा आ रहा है। ड्राइवर एकदम से नोटिस करता है कि सामने कुछ तो है, कोई ऑब्जेक्ट है या गाड़ी, कोई आगे वाली गाड़ी उसने ब्रेक लगा दी है या कुछ भी है। तो गाड़ी जैसे ही ड्राइवर, आपकी गाड़ी का ड्राइवर देखता है सामने कुछ है, वो क्या करेगा, वो क्या करेगा, वो पहले तो देखो डिसीजन लेगा, वो रिएक्शन करेगा, वो रिएक्ट करेगा सिचुएशन के हिसाब से। ब्रेक लगाऊं ना लगाऊं, तेज लगाऊं धीरे लगाऊं, अभी लगाऊं थोड़ी आगे जाके लगाऊं। यानी कि आपके ड्राइवर ने जब पहली बार उस ऑब्जेक्ट को देखा, आपका ड्राइवर या आप पहले तो रिएक्ट करोगे कि ब्रेक लगानी है या नहीं लगानी है, कैसे लगानी है, कब लगानी है, अभी लगानी है, बाद में लगानी है, ये चीज़ होगी, ठीक है। वो वक्त जब आपके ड्राइवर ने या आपने, अगर आप गाड़ी चला रहे हो, पहली बार ऑब्जेक्ट को देखा और ये डिसाइड किया कि ब्रेक लगानी है और आपने ब्रेक लगा दी, इस पूरे ड्यूरेशन में जो आपने मतलब रिएक्ट करने के दौरान जितना भी आपने टाइम कंज्यूम किया, ऑब्जेक्ट को देखा, थोड़ा सा टाइम लिया और ब्रेक लगाई। ब्रेक लगाने से ठीक पहले और देखने के तुरंत बाद के बीच का जो टाइम ड्यूरेशन है उसको हम बोलते हैं रिएक्शन टाइम। क्या बोलते हैं? Reaction time. ये आपके ड्राइवर का या आपका रिएक्शन टाइम था, गाड़ी को या किसी भी ऑब्जेक्ट को ऑब्जर्व करने के बाद उसको थोड़ा सा रिएक्ट किया और फिर ब्रेक लगाई। तो ब्रेक लगाने से पहले जो भी गाड़ी को ऑब्जर्व करने के बाद जो भी आपका टाइम ड्यूरेशन था वो था रिएक्शन टाइम। इसको मैं बोलूंगा TR। Reaction time जो होता है अगर कभी ना दिया जाए, इंडियन रोड कांग्रेस ने बोला है आप 2.5 सेकंड ले सकते हो, ठीक है। और ये उन्होंने किस बेसिस पे बोला है? ये बोला है PIEB theory के बेसिस पे। क्या होता है PIEB theory? P stands for perception, okay Jagdish, P stand for perception, I stands for intellection, E stands for emotion, V stands for volition. यानी कि सबसे पहले आपकी जो आई है, जो आंख है, वो एक ऑब्जेक्ट को देखेगी। अब आपकी आई डिसीजन नहीं ले सकती है। आंख क्या करेगी? आंख केवल एक परसेप्शन लेगी और आपके दिमाग को भेजेगी। अब आपका दिमाग पहले तो देखेगा कि ये ऑब्जेक्ट है क्या, डॉग है, कैट है या क्या है, ठीक है, पता होना चाहिए ना दिमाग को क्या अंदर। तो अभी आपके दिमाग ने वेरीफाई कर लिया, इंटेलेक्ट कर लिया कि भाई ये तो एक डॉग है फॉर एग्जाम्पल। अब आपको आएंगे इमोशन। इमोशन क्या आएंगे कि भाई ब्रेक लगा देनी चाहिए, नहीं तो गाड़ी डैमेज हो जाएगी या फिर डॉग को चोट लग सकती है। अब आपको जैसे ही क्लियर हो गया कि ब्रेक लगानी है, तो आप सोचते ऐसे सोचोगे बहुत जोर से और ब्रेक लग जाएगी क्या? नहीं, आपको अपने पैर को, यानी कि आपका जो ब्रेन है वो आपके पैर को ऑर्डर देगा, वॉल्यूशन करेगा कि भाई ब्रेक दबा दो, और आपका पैर ब्रेक दबा देगा। तो ये देखने से लेकर के ब्रेक लगाने तक का जो पूरा टाइम था वो था रिएक्शन टाइम, जो आपको 2.5 सेकंड लेना है अगर कभी मान लो क्वेश्चन में ना दिया जाए तो, इंडियन रोड कांग्रेस के हिसाब से। ये तो हो गया आपका रिएक्शन टाइम। अब यहां से लैग डिस्टेंस कितना आएगा, तो आपने या आपके व्हीकल ने जितना डिस्टेंस कवर किया रिएक्शन के दौरान, रिएक्ट करने के दौरान, वो जो आपका ड्यूरेशन है, उस ड्यूरेशन में आपने जितना डिस्टेंस कवर किया उसको आप बोलते हो लैग डिस्टेंस। मान लेते हैं कि ये डिसाइड करने में और कि भाई कितनी देर ब्रेक लगाया ये सब वो सब, मान लो यहाँ पे आकर के आपने, मान लो यहाँ पे आकर के आपने गाड़ी ने ब्रेक लगाई, ठीक है, यहाँ पे आके आपकी गाड़ी ने ब्रेक लगा दी। तो जहाँ पे ऑब्जर्व किया वहाँ से लेकर के जहाँ पे ब्रेक लगाया वहाँ तक का जो ये डिस्टेंस हो जाएगा जो आपकी गाड़ी ने कवर किया, इसको हम बोल देंगे लैग डिस्टेंस। ठीक है, निकलेगा कैसे? टाइम मुझे पता है, टाइम मुझे पता है यहाँ से यहाँ तक का, गाड़ी की वेलोसिटी मुझे पता है, जो भी आपको दी जाएगी सवाल में, लैग डिस्टेंस आप निकाल पाओगे। तो लैग डिस्टेंस जो हो जाएगा वो हो जाएगा v into TR। यहाँ पे v velocity है मीटर पर सेकंड में, रिएक्शन टाइम आपका सेकंड्स में है। किसी को कोई डाउट पूछ सकते हैं आप लोग फटाफट से। Anyone have any doubt?
किसी को कोई भी डाउट? लाइक वाइक करते रहिएगा, साथ के साथ चलते रहेंगे, एकदम फुल पावर कंप्लीट करेंगे ज्योमेट्रिक डिज़ाइन को। सेट है फुल पावर, ठीक है सर। अब एक बार आपने ब्रेक लगा दी, कभी भी ऐसा नहीं होता है कि जैसे ही आप ब्रेक लगाओ गाड़ी वैसे ही रुक जाए, ठीक है। कभी भी ऐसा नहीं होगा कि जैसे ही आप ब्रेक लगाओ गाड़ी जो है वैसे ही रुक जाए, गाड़ी थोड़ा सा आगे जाकर ही रुकती है, ठीक है, गाड़ी थोड़ा सा ही आगे जाकर रुकती है। तो ब्रेक लगाने के बाद आपके व्हीकल ने जितना डिस्टेंस कवर किया उसको हम बोलते हैं ब्रेकिंग डिस्टेंस। ब्रेक लगाने के बाद आपके गाड़ी ने रुकने से पहले जितना डिस्टेंस कवर किया उसको बोलते हैं ब्रेकिंग डिस्टेंस। कैसे निकालना है? बहुत आसान है। यहाँ पे जब आपकी गाड़ी ने जिस सेक्शन पे आपकी गाड़ी ने जिस पोजीशन पे आपकी गाड़ी ने ब्रेक लगाई उस पर्टिकुलर सेक्शन पे गाड़ी की काइनेटिक एनर्जी कितनी थी? Half mv square, ठीक है। और फाइनल पॉइंट यानी कि जहां पे आपकी गाड़ी रुक गई, स्टेशनरी यानी कि रेस्ट पोजीशन में आ गई, वहां पे उसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी थी? जीरो। तो आपका जो लॉस आया एनर्जी का वो कितना आया? आपका जो एनर्जी लॉस आया वो आया हाफ mv square के बराबर। लॉस जो आया वो आया हाफ mv square के बराबर। अब ये जो लॉस है ये किसके बराबर होना चाहिए? ये होना चाहिए हमारे वर्क डन, इस लॉस के अगेंस्ट कुछ काम हुआ होगा उस काम के बराबर। अब वो काम कितना हुआ है, वो वर्क डन कितना हुआ है, वो हुआ है फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। फोर्स यहाँ पे क्या है? फोर्स यहाँ पे आप देखो क्या लग रहा है, फ्रिक्शनल फोर्स लग रहा है। फ्रिक्शनल फोर्स लग रहा है, बहुत बढ़िया बात है। कितना लग रहा है? तो मान लो अगर नॉर्मल रिएक्शन हो गई आपकी ये, जो कि है W, यानी कि गाड़ी का वजन, यानी कि गाड़ी का वेट, राइट, और कोफिशिएंट ऑफ लॉन्गिट्यूडनल फ्रिक्शन है F। तो अगर coefficient of longitudinal friction F है और आपका नॉर्मल रिएक्शन W है तो फ्रिक्शनल फोर्स कितना हो जाएगा? F into W। ये तो हो गया फ्रिक्शनल फोर्स। डिस्प्लेसमेंट कितना है? तो ब्रेक लगाने के बाद गाड़ी ने जो डिस्टेंस कवर कर दिया उसको मैंने बोला कैपिटल L, यानी कि डिस्प्लेसमेंट आ गया। तो हमारा लॉस यानी कि हाफ mv square बराबर हो जाएगा किसके? हमारे वर्क डन के, यानी कि फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट के, ठीक है। यहाँ पे हम जो वेट है, गाड़ी का जो वेट है उसको W की जगह पे mg भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे हम इसको mg में कन्वर्ट करते हैं, so this will be m into g, और यहाँ पे हमारे पास हाफ mv square था ही, तो m से m काट दिया मैंने, और हमारे पास जो फाइनल वैल्यू आई यहाँ से L, क्योंकि मुझे तो ब्रेकिंग डिस्टेंस चाहिए था ना जो कि L है, तो L जो आया वो आया v square by 2gf। बोलो मजा आ गया, एकदम फुल पावर वाला।
फुल पैसा वसूल हो गया। पैसा तो नहीं लिया मैंने आपसे कोई, लेकिन टाइम वसूल हो गया। समझ आया सबको एकदम फंटास्टिक वाला? कोई शक, कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई समस्या किसी को? मैं इसको थोड़ा समराइज कर देता हूँ, ठीक है। अगर ब्रेकिंग एफिशिएंसी भी कंसिडर कर लिया तो स्टेटमेंट क्या होगा मैं बताता हूँ आपको। तो स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस जो आया फाइनली आपके पास वो आ गया v into TR plus v square by 2g F, और b भी लिख देंगे हम यहाँ पे। B कब लेना है आपको? B होता है ब्रेकिंग एफिशिएंसी। क्या होता है? Braking efficiency. अगर कभी ब्रेकिंग एफिशिएंसी ना दी गई हो तो आप हमेशा B की वैल्यू को ले लोगे 1। अगर एफिशिएंसी ना दी हो तो आप यहाँ पे इसकी वैल्यू ले लोगे 1। इसका मतलब है कि 100% एफिशिएंसी हम कंसिडर कर रहे हैं। अगर मान लो कभी ब्रेकिंग एफिशिएंसी बता दिया, जैसे फॉर एग्जाम्पल 50% है, एग्जाम्पल ले रहा हूँ, अगर बोलो 50% है तो यहाँ पे B का वैल्यू हो जाएगा आपका 0.5। तो यहाँ पे हमेशा डेसिमल प्लेस में ही वैल्यू रखना, परसेंटेज में मत रखना। B का ना दिया हो तो 1 लेना है, ठीक है। एक और मॉडिफिकेशन हो सकता है इसमें कि जो हमें सवाल में वैल्यू दी जाएगी आपकी वेलोसिटी की, वो हमेशा दी जाएगी किलोमीटर पर आवर में। अगर मुझे इस मीटर पर सेकंड से किलोमीटर पर आवर में जाना है या किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना है, तो या तो आप वही 5/18 से उसको कर दो मल्टीप्लाई, या 5/18 क्या है, 5/18 है आपका 0.276, इतना ही होता है। बताओ कितना होता है 5/18? 100% वर्किंग फॉर ब्रेक, यस बिल्कुल सही, ठीक है। आपके ऊपर है, अगर आपको कन्वर्ट करना है आप कर लो, नहीं करना है एक बार में करना चाहते हो एक बार में कर लो, सब आपके ऊपर है। ऐसा कुछ भी नहीं है कि फॉर्मूला बदल जाएगा उसकी वजह से, है ना। 0.278 right. If 100% given, no need multiple, हाँ no need, no need, no need, even if 100% is given no need, right. तो यहाँ पे देखिए, अगर आप चाहो तो इसको कन्वर्ट कर सकते हो 0.278 इंटू we. अभी इधर देखो एक चीज़ याद रखना हमेशा जीवन में, ठीक है, वैसे तो भगवान करे आप सिर्फ मेरे से एक ही बार हाईवे पढ़ना पड़े ताकि आपका पहली बार में ही बढ़िया एकदम रैंक वैंक आ जाए, ठीक है। तो एक चीज़ याद रखना, कभी भी highway engineering में पढ़ाऊँगा उसमें अगर मैंने v ऐसे बनाया तो इस v का मतलब है कि मैं वेलोसिटी को लिख रहा हूँ मीटर पर सेकंड में। वैसे तो मैं बताऊंगा हर जगह पे कि मीटर पर सेकंड में लिख रहा हूँ या किलोमीटर पर आवर, बट फिर भी बता देता हूँ। अगर v मैंने ऐसे बनाया, इसका मतलब है कि मैं वेलोसिटी लिख रहा हूँ किलोमीटर पर आवर में, ठीक है। तो अब यहाँ पे देख सकते हो किलोमीटर पर आवर। तो किलोमीटर पर आवर में जब 0.278 से मल्टीप्लाई करोगे तो वेलोसिटी कन्वर्ट हो गई मीटर पर सेकंड में। रिएक्शन टाइम आपको जो भी दिया गया, नहीं दिया गया तो 2.5, और इसको अगर आप कन्वर्ट करते हो तो ये बन जाता है v square upon 254 F, और अगर ब्रेकिंग एफिशिएंसी दी है तो B। तो ये हो गया आपका फाइनल SSD का फॉर्मूला। ये तब है अगर किसी भी तरह का ग्रेडियंट आपको जो है वो गिवन नहीं है रोड में, बिल्कुल ग्रेडियंट फ्री है अभी रोड, नॉर्मल जो मिनिमम होता है वही है, तो आप यूज़ करोगे ये छोटा सा नन्ना सा प्यारा सा फॉर्मूला जो आपको देगा स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस का वैल्यू। I hope आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अब आगे बढ़ेंगे और देखेंगे कि चलो मान लो अगर कभी ऐसा हो जाए कि हमारे पास इंस्टेड ऑफ this हमारे पास इस तरह का ग्रेडियंट भी आ जाए। अगर गाड़ी इस तरह से ऊपर जा रही है, मान लो एक ग्रेडियंट है मेरे पास थीटा वैल्यू का और गाड़ी अभी जा रही है इस डायरेक्शन में, यानी कि अप ग्रेडियंट जा रही है, तो पहले तो फोर्स एनालिसिस कर लेते हैं इसमें कौन कौन से फोर्सेज एक्ट होंगे। तो सबसे पहले तो गाड़ी का जो वेट है वो एक्ट करेगा आपका बिल्कुल नीचे की तरफ डाउनवर्ड डायरेक्शन में W। लेकिन आप देख सकते हो कि ये भाई इंक्लाइंड है, तो जाहिर सी बात है कि इसके कंपोनेंट्स भी आएंगे। तो इसका कंपोनेंट, दो कंपोनेंट रहेंगे आपके, एक कंपोनेंट रहेगा इसका कॉस थीटा और एक रहेगा आपका साइन थीटा वाला। तो यहाँ पे अगर हम देखें, ये अगर आपका है थीटा वैल्यू, because इधर भी थीटा है, तो ये हो जाएगा W cos theta, और ये वाला जो कंपोनेंट रहेगा just perpendicular to the cos theta वाला, ये बन जाएगा W sine theta. ठीक है, अब यहाँ पे देखिए आपका जो नॉर्मल रिएक्शन है वो है इस बार W cos theta, right, और W sine theta आपका एक और यहाँ पे फोर्स इंट्रोड्यूस हो गया है। अब अगर हम यहाँ पे देखें कि भाई लॉस ऑफ एनर्जी कितनी है, एनर्जी लॉस तो उतनी है हाफ mv square, उसमें तो कोई बदलाव नहीं है। देखो स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस में लैग डिस्टेंस पे कोई फर्क नहीं आएगा, चाहे ग्रेडियंट हो चाहे ना हो। ये हम बात कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ ब्रेकिंग डिस्टेंस के बारे में, लैग को कुछ नहीं होता। तो ब्रेकिंग डिस्टेंस में पहले तो हमने देखा था हाफ mv square, चलो ठीक है वो तो लॉस हो गया, इसके अगेंस्ट काम कितना हुआ, वर्क डन कितना है, तो वर्क डन देख लेते हैं। सबसे पहले तो फोर्स देखो कितना है यहाँ पे, फोर्स जो एक्ट हो रहा है यहाँ पे, फोर्स हो रहा है एक तो आपका फ्रिक्शनल फोर्स रहेगा F cos theta, F W cos theta, ठीक है, तो F W cos theta ये फ्रिक्शनल फोर्स हो गया, प्लस आपका W sine theta भी एक्ट कर रहा है, तो W sine theta, ठीक है, ये तो हो गए फोर्सेस, और इसमें आपने मल्टीप्लाई कर दिया अपना डिस्प्लेसमेंट भी, ठीक। अब इसी को बस, ये कॉन्सेप्ट था, अब इसी को बस रीअरेंज कर देता हूं मैं थोड़ा सा और आपका काम हो गया डन। सबसे पहले हम क्या करेंगे, कॉस थीटा को ज़रा यहाँ से बाहर निकालते हैं, W को और कॉस थीटा को आप यहाँ से बाहर निकाल लेते हैं और देखते हैं हमारे पास क्या रहता है। तो जैसे ही आप W cos theta को बाहर निकालते हो आपके पास बचता है क्या, आपके पास बचता है F plus, और यहाँ पे रह जाएगा क्या, sine theta by cos theta रह जाएगा, ठीक है, और L तो आपके पास था ही। अब यहाँ से आप क्या कर सकते हो, cos theta को जो है आप भेज सकते हो यहाँ पे mv square के पास, तो half mv square by cos theta आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ आपके पास बचता है क्या, W की जगह पे mg L लिख दिया मैंने, F plus tan theta, sine by cos आपका tan theta हो गया, तो यहाँ पे tan theta लिख दिया। M से m cancel, ये थीटा की वैल्यू ना बड़ी स्मॉल होती है, बड़ी छोटी सी होती है। अब जब छोटी वैल्यू है तो वो ऑलमोस्ट 1 के बराबर होगी, तो यहाँ पे हम इसको निग्लेक्ट कर देंगे, तो बचेगा क्या हमारे पास, केवल और केवल half v square, right. Half v square और L यहाँ पे है, हम यहाँ को उसको रीअरेंज करते हैं तो बचेगा हमारे पास L बराबर v square by 2g bracket F plus tan theta. ये आ गया आपके पास ब्रेकिंग डिस्टेंस। अगर हमारे पास ग्रेडियंट गिवन है तो, अगर हमारे पास ग्रेडियंट गिवन है तो आप लेंगे ये वाला ब्रेकिंग डिस्टेंस। एक बात याद रखिएगा कि क्योंकि ये गाड़ी अप ग्रेडियंट जा रही थी इसलिए यहाँ पे प्लस आया। अगर एक जनरल फॉर्मूला हो इसका तो यहाँ पे प्लस माइनस आपको लेना पड़ेगा। माइनस तब लोगे जब गाड़ी डाउन ग्रेडियंट यानी कि नीचे की तरफ उतर रही होगी, और गाड़ी अगर अप ग्रेडियंट जाएगी तो आप प्लस यहाँ पे कंसिडर करोगे। उसका तो हमने खुद पूरा डेरिवेशन देख लिया है। ये तो तब हो गया अगर थीटा गिवन हो। ये कब है? ये तब हो गया अगर थीटा गिवन हो। मान लो अगर हमें परसेंटेज में दिया है ग्रेडियंट की वैल्यू तो क्या होगा, तो मैं बताता हूँ क्या होगा। मैं यहाँ पे समराइज कर देता हूँ जो भी मैंने अभी तक बताया एसएसडी के लिए। तो एसएसडी आपका अगर ग्रेडियंट नहीं दिया होगा क्वेश्चन में तो आप ले लोगे 0.278 v into TR plus v square by 254 FB। अगर ग्रेडियंट दिया है तो 0.278, इसको कोई कुछ नहीं होता, ये वैसे ही रहता है लैग डिस्टेंस। और यहाँ पे क्या होगा, v square by 254 bracket FB plus minus n percent by 100। ठीक है, जो भी दिया हो, 10% दिया हो, इधर 10% रखना, 0.1 बचेगा। प्लस तब लोगे जब अप ग्रेडियंट जाना है, नेगेटिव तब लोगे जब डाउन ग्रेडियंट जाओगे। ये हो गया आपका full and final stopping sight distance का काम तमाम। किसी को कोई शक, कोई डाउट, कोई दिक्कत पूछ लीजिए, क्लियर है तो बता दीजिए कमेंट बॉक्स में कि सर एकदम फुल पावर क्लियर है। क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं इसका फटाफट से ताकि हमें एक चीज़ क्लियर हो जाए। उससे पहले मैं आपको एक और एडिशन बता देता हूँ, एक छोटा सा कॉन्सेप्ट और होता है इसमें कि देखो कभी भी अगर वन लेन वन वे है, टू लेन वन वे है, टू लेन टू वे है, तब तक कोई दिक्कत नहीं है। जहाँ पे वन लेन टू वे आ जाएगा वहाँ पे एक छोटी सी दिक्कत आ जाएगी, और वो क्या है मैं बताता हूँ आपको। मान लो हमारे पास एक रोड है और ये रोड है सिंगल लेन, ठीक है, ये है वन लेन लेकिन टू वे रोड, यानी दोनों तरफ से गाड़ियों का आना जाना अलाउड है। मान लीजिए एक गाड़ी है ए, वो आ रही है इस डायरेक्शन में, और वहीं एक दूसरी गाड़ी है बी, वो जा रही थी इस डायरेक्शन में, ठीक है। ए और बी दोनों एक दूसरे की तरफ आ रहे हैं, सिंगल लेन रोड है, राइट। मान लीजिए गाड़ी ए के लिए जो स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस रिक्वायर्ड था वो था इतना, गाड़ी ए के लिए स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस जो था वो था इतना। अब मुझे बस इतना बता दीजिए, क्या ये दोनों गाड़ियां कोलिजन होने से बचा पाएंगी? क्या ये एक दूसरे से कोलाइड होने से बच सकती हैं? बिल्कुल नहीं बच सकती। ऐसा क्यों? क्योंकि देखिए, मान लिया व्हीकल ए को जो एसएसडी रिक्वायर्ड थी वो इतना है, ठीक है। तो मान लीजिए ब्रेक लगाते लगाते व्हीकल ए यहाँ तक पहुँच गया, ब्रेक लगाते लगाते व्हीकल ए यहाँ तक पहुँच लिया, ठीक है। मतलब इसको थोड़ा सा और, यानी कि इतना और डिस्टेंस अभी चाहिए, थोड़ा सा डिस्टेंस और इसके लिए चाहिए। लेकिन ये मत भूलिए व्हीकल बी भी मोशन में है, तो जब तक व्हीकल ए इस पोजीशन पे आएगा व्हीकल बी यहाँ तक आ चुका होगा। लेकिन व्हीकल ए को चाहिए था इतना डिस्टेंस अपनी पूरी की पूरी गाड़ी को पूरी तरह से रोकने के लिए, बट अवेलेबल इसके पास कितना है, केवल और केवल इतना, यानी कि ये दोनों कोलाइड हो जाएंगी। तो कभी भी अगर आपके पास वन लेन टू वे का केस आता है तो वहां पे जो एसएसडी रिक्वायर्ड होगी, वो होगी SSD of vehicle A plus SSD of vehicle B। अगर व्हीकल ए और व्हीकल बी दोनों का डेटा नहीं दिया है आपको, केवल एक गाड़ी का डेटा दिया है और बोल दिया कि single lane two way road है, तो वहां पे आप एसएसडी रिक्वायर्ड क्या लिख दोगे, जो भी आपको डेटा दिया है उसके हिसाब से एसएसडी निकालो और उसको 2 से मल्टीप्लाई कर दो, यानी कि डबल एसएसडी प्रोवाइड करा दो। ये तभी करना अगर one lane two way case दिया होगा। अगर one lane two way case नहीं दिया है तो ये करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, एक सवाल लगाते हैं जिससे कि क्लियरिटी और आ जाएगी। Calculate the minimum required sight distance for a highway with design speed of 90 kmph। तो डिजाइन स्पीड आपको दी हुई है 90 kmph की। When there is a one lane two way traffic, assume reaction time. Reaction time दिया है, नहीं दिया होता तो भी हमें पता है क्या लेना है। कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन भी दिया हुआ है 0.3। ग्रेडियंट की कोई बात यहाँ पे की नहीं है। तो एसएसडी आप निकाल सकते हो, आसान है। तो एसएसडी होता है आपका 0.278 V into TR plus V square by 254 F। ठीक है, वैल्यूज पुट कीजिए और देखिए 0.278 into 90 into 2 plus 90 254.3। यहां से आपके पास आ जाएगा एसएसडी का वैल्यू। लेकिन ये जो वैल्यू आएगा वो आएगा 156 समथिंग समथिंग मीटर में, राइट। लेकिन एक गलती है यहाँ पे, ये आया एसएसडी, हमें चाहिए था कितना एक्चुअल में रिक्वायर्ड है, ठीक है, मिनिमम कितना होना चाहिए रिक्वायर्ड एसएसडी। तो याद रखिएगा ये one lane two way road दिया था, One lane two way road दिया था, अभी अभी मैंने बताया था आपको इसमें क्या करना है। तो आपको इसमें मल्टीप्लाई बाय 2 कर देंगे आप, तो जो भी आंसर आएगा वो आपका फाइनल आंसर होगा। तो ये गलती है, थोड़ा सा अवॉइड कीजिएगा, सवाल पूरा पढ़ लेना, अच्छे से पढ़ लेना, तो आपको जो है आंसर मिल जाएगा। 312 के आसपास कुछ आंसर आएगा। ओके, ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है। मैं क्वेश्चन बता देता हूँ कैसे अप्रोच करोगे आप। A vehicle moving at 70 kmph on an ascending gradient of a highway has to come to stop position to avoid collision with a stationary object. Ratio of lag to brake distance दिया है आपको, lag to brake आपको रेशियो दिया है 5/4 का, ठीक है। और आपको बोला है कंसिडर लॉन्गिट्यूडनल फ्रिक्शन इतना, असेंडिंग ग्रेडियंट पूछा है। तो आपको देखो कुछ नहीं है इसमें, तो लैग डिस्टेंस आप पुट कर दो यहाँ पे, कितना होगा आपका 0.278 v into TR, और ब्रेक डिस्टेंस कितना होगा, ग्रेडियंट दिया हुआ है आपको, तो v square by 254 F, B की कोई बात नहीं करी है तो 1 ले लूंगा मैं इसको, और असेंडिंग ग्रेडियंट माने ऊपर की तरफ जा रहे हो आप तो प्लस जो भी आपका एन वैल्यू है वही चाहिए मुझे, एंड this is 5/4। ये आपको सॉल्व करना है यहाँ पे, ठीक है। वेलोसिटी आपको दी है 70, एफ आपको दिया है शायद से, हाँ 0.4, TR आपको दिया है, नहीं दिया है, तो 2.5 सेकेंड लोगे आप इसमें। एन आपको निकालना है, केवल एक अननोन है और एक छोटी सी इक्वेशन है, इसको सॉल्व करोगे आपको मिल जाएगा क्या, ग्रेडियंट। आप मुझे इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताना इस वीडियो को पॉज करके, अगर आप इसको रिकॉर्डेड में देख रहे हो तो। अगला कॉन्सेप्ट आपका ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस, बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट है, बड़ा आसान सा कॉन्सेप्ट है इसको समझने के लिए। देखिए होता क्या है, समझ लीजिए इसको कि मान लीजिए हमारे पास इस कहानी में, ये कहानी है एक तरह से बड़ी छोटी सी कहानी है, प्यारी सी कहानी है, बहुत ही रोमांटिक नहीं है पर इंटरेस्टिंग है, <coughs> ठीक है। हमारे पास तीन किरदार है इस कहानी में, तीन कैरेक्टर हैं, ए बी सी। ए जो है बहुत खुश है आज और अपने घर की ओर जा रहा है क्योंकि घर वालों ने शायद समोसे मंगवा के रखे थे या मोमोज मंगवा के रखे थे, तो वो बहुत खुश है आज। तो व्हीकल ए जो था वो डिज़ाइन वेलोसिटी से अपने घर की ओर जा रहा था। जब वो अपने घर की ओर जा रहा था उस टाइम क्या होता है देखिए, ठीक है, why less TR than SSD sir? Less TR मतलब रिएक्शन टाइम, किधर बोल रहे हो आप, किधर बता रहे हो, एक बार मुझे बताना आप क्या कहाँ पे बोल रहे हो, ठीक है। मैं कहानी पे आता हूँ। ए ने ए के घर पे जो है बढ़िया मोमोज वगैरह मंगवाए, उसको बहुत पसंद है, वो डिज़ाइन वेलोसिटी से अपने घर की ओर जा रहा था, उसका घर उस तरफ है। वहीं सी जो था, सी के साथ भी सेम चीज़ थी। सी में क्या हुआ कि सी के लिए आपने सेम चीज़, सी के घर वालों ने भी मोमोज मंगवा के रखे थे, वो भी बड़ा खुश था, तो वो भी अपने घर जा रहा था। पर सी का जो घर था वो इस तरफ था, ए का घर उस तरफ है, सी का घर उस तरफ है, इस तरफ उस तरफ, ठीक है। जब ए अपने घर जा रहा था तभी रास्ते में उसको सेम अपनी ही लेन में आगे एक और गाड़ी मिलती है जो कि बी होती है, व्हीकल बी। व्हीकल बी को पसंद है मोमोज, पर उनके घर वालों ने मंगा लिए गोलगप्पे। अब उसको पसंद नहीं था, उसका मन नहीं था घर जाने का, तो वो डिज़ाइन वेलोसिटी से थोड़ा सा कम स्पीड पे अपनी गाड़ी को चला रहा था। उसे क्या पता था पीछे से व्हीकल ए आ रहा होगा, एकदम खुश मिजाज, एकदम डिज़ाइन वेलोसिटी से चल रहा होगा वो, ठीक है। अब होता ही है कि जैसे ही व्हीकल ए व्हीकल बी के पास पहुंचता है तो व्हीकल ए नोटिस करता है कि यार ये गाड़ी तो बहुत धीरे चल रही है, अब या तो मैं इसके पीछे पीछे चलता रहूं, ठीक है, व्हीकल बी का घर भी उधर ही है जहां पे ए का था। तो अब व्हीकल ए सोचता है कि या तो मैं इसके पीछे पीछे चलता रहूं, और अगर मैं इसके पीछे पीछे चलता रहूं जब तक मेरा घर ना आ जाए तब तक तो मोमोज ठंडे हो जाएंगे, और आपको पता है ठंडे मोमोज किसी को पसंद नहीं है। दो चीज़ ज़िंदगी में कभी भी किसी को पसंद नहीं आती है, एक नेगेटिव मार्किंग और एक ठंडे मोमोज। अब भाई व्हीकल ए वो सोचेगा कि यार मोमोज तो ठंडे हो जाएंगे तो मैं क्या करूं, तो व्हीकल ए डिसाइड करेगा कि मैं इस गाड़ी को ओवरटेक कर जाऊंगा। व्हीकल ए व्हीकल बी को ओवरटेक करेगा। व्हीकल ए ओवरटेक करने से पहले क्या करेगा, व्हीकल ए व्हीकल बी के पास जाएगा, अपनी गाड़ी को स्लो करेगा, अपनी डिज़ाइन स्पीड से कम स्पीड पे अपनी गाड़ी को लेकर के आएगा। और वो स्पीड कितनी होगी, वो स्पीड होगी व्हीकल बी की वेलोसिटी के बराबर। क्यों? क्योंकि व्हीकल ए को व्हीकल बी के पीछे पीछे चलते हुए ऐसे करना था। अरे ऐसे क्यों किया व्हीकल ए ने ऐसा क्यों किया? वो ये चेक कर रहा था कि सामने से कोई गाड़ी तो नहीं आ रही। पता चला उसने लेन चेंज करी, एक्सेलरेट किया, तब तक सामने से दूसरी गाड़ी आ गई, मोमोज भी नहीं खाने को मिल पाएंगे बेचारे को, है ना। तो व्हीकल ए ने चेक किया कि कोई गाड़ी तो नहीं आ रही सामने से, ठीक है। तो ये जो चेक करने में उसने व्हीकल बी को जो फॉलो किया, वो जितनी ड्यूरेशन तक फॉलो किया वो ड्यूरेशन है यहाँ पे रिएक्शन टाइम, उसको रिएक्शन टाइम बोलते हैं, पर OSD वाला, ठीक है, OSD वाला। इसको जनरली 2 सेकेंड्स IRC ने सजेस्ट किया है। क्वेश्चन में जो दिया जाएगा लेंगे वही, लेकिन कभी ना दिया गया हो तो 2 सेकेंड। अभी IRC ने सजेस्ट किया है अपनी एक्सपेरिमेंट्स और एक्सपीरियंस के बेसिस पे। पहली चीज़ तो आपकी जो व्हीकल ए था उसने टी टाइम तक व्हीकल बी को फॉलो किया और उस टाइम में उसने चेक कर लिया कि कोई आ तो नहीं रहा। उसके बाद व्हीकल ए ने अपनी लेन चेंज करी, एक्सेलरेट किया गाड़ी को और वापस से अपनी लेन में आ गया।
ठीक है, वापस से अपनी लेन में आ गया। लेकिन जब वो अपनी लेन में आया तब उसने नोटिस किया कि सामने से उसकी तरफ एक गाड़ी चलती हुई आ रही है, और ये गाड़ी किसकी थी? ये गाड़ी थी व्हीकल सी की, जो डिज़ाइन स्पीड पे ही चल रहा था क्योंकि उसको भी घर जाना था। तो व्हीकल ए को कुछ भी करके अपनी लेन में वापस आना था इससे पहले कि वो व्हीकल सी से हेड ऑन कोलिजन कर ले, और उसने वो कर भी लिया आराम से, वो अपनी लेन में वापस आ गया, कोई कोलिजन नहीं हुआ, सब एकदम खुशी खुशी चले गए। ये छोटी सी कहानी है, सबको समझ आ गया? एक बार कमेंट बॉक्स में बता दो जरा, सबको समझ आया? ठीक है, अब आगे समझते हैं। यहाँ पे पूरे के पूरे इस कहानी को मैंने तीन पार्ट में डिवाइड किया है, जिसको मैं पूरे को बोलता हूँ, इस पूरी कहानी का नाम है OSD। कहानी में है D1, कहानी में है D2, कहानी में है D3। D1 क्या था? D1 distance था। कौन सा डिस्टेंस? वो डिस्टेंस जो व्हीकल ए ने कवर किया जब वो व्हीकल बी को फॉलो कर रहा था चेक करने के लिए कि ऑपोजिट डायरेक्शन से कोई गाड़ी तो नहीं आ रही। वो डिस्टेंस कितना था? वो डिस्टेंस था हमारे व्हीकल ए की वेलोसिटी। अब व्हीकल ए की वेलोसिटी कितनी थी जब वो व्हीकल बी को फॉलो कर रहा था? भाई जाहिर सी बात है, अगर व्हीकल बी को व्हीकल ए फॉलो कर रहा है तो व्हीकल ए की वेलोसिटी तो व्हीकल बी के बराबर ही होगी ना। तो व्हीकल बी की वेलोसिटी इंटू टी, जो आपका टाइम था जिसमें व्हीकल ए ने फॉलो किया व्हीकल बी को, नंबर 1। D2 क्या है? D2 वो डिस्टेंस है जो व्हीकल ए ने कवर किया अपनी लेन चेंज करने के बाद और लेन में आने से पहले। अपनी लेन चेंज करी, एक्सेलरेट किया, वापस आया। इस पूरे दौरान में उसने कितना डिस्टेंस कवर किया वो है D2। अब इस D2 में क्या क्या आता है? S1। S1 क्या है? स्पेस हेडवे, यानी कि गाड़ियों के बीच का distance, space headway between vehicle A and B before overtaking plus space headway between vehicle A and vehicle B after overtaking plus वो डिस्टेंस जितने डिस्टेंस के लिए हमारे व्हीकल ए ने एक्सेलरेशन करी थी, और वो डिस्टेंस कितना था? वो था आपका VB into capital T. ये वो कैपिटल टी टाइम है जिसमें व्हीकल ए एक्सेलरेट कर रहा था। अब स्पेस हेडवे कैसे निकालेंगे? देखो वैसे S1 S2 ना इक्वली लेते हैं जनरली, कभी अलग से दे दे तो अलग बात है, लेकिन जनरली इसको एक साथ आप मतलब सेम ले सकते हो। तो इसको आप कर दोगे 2S और ये हो जाएगा VB into capital T. Space headway होगा आपका 0.7 VB plus 6, और आपका टाइम जो है जिसमें गाड़ी एक्सेलरेट कर रही थी वो होगा 2 S1 plus S2 by acceleration का अंडर रूट। यहाँ पे S1 S2 क्योंकि मैंने अभी अभी बताया हम जनरली इक्वल ले लेते हैं, तो ये हो जाएगा 4S by A root. ये आ गया आपके पास कैपिटल टी का वैल्यू। तो ये D2 मिल गया आपको। इसके बाद आता है D3। D3 वो डिस्टेंस है जो आपके व्हीकल सी सी ने कवर किया उस ड्यूरेशन में जिस ड्यूरेशन में व्हीकल ए ने एक्सेलरेशन किया। अब व्हीकल ए ने एक्सेलरेशन किया था इतने टाइम में, ठीक है। अगर मुझे टाइम पता है और व्हीकल सी का वेलोसिटी पता है तो D3 आ जाएगा। जल्दी बताओ व्हीकल सी का वेलोसिटी कितना है, जल्दी बता दो व्हीकल सी का वेलोसिटी कितना है। सभी लोग फुल पावर, अब भी अभी बोला हूं मैं आपको, अभी अभी बताया भाई, डिजाइन वेलोसिटी के बराबर है, ठीक है। तो डिजाइन वेलोसिटी आपका जो भी होगा इंटू कैपिटल टी, ये आ गया D3, D1 D2 D3। ये तभी होगा अगर टू वे रोड है, अगर सिर्फ वन वे रोड है इसका मतलब सामने से कोई गाड़ी आई नहीं रही है तो D3 आप वहां पे कंसिडर नहीं करोगे। इस पूरी की पूरी चीज़ को मैं एक बार फटाफट से समराइज कर देता हूँ। तो D1 जो था आपका वो हो गया 0.278 VB into T, ठीक है। T ना दिया हो तो 2 सेकेंड्स, वेलोसिटी अब मैंने kmph में कर दी है। D2 हो जाएगा 2S plus 0.278 VB into capital T, S जो है आपका हो जाएगा 0.7 VB plus 6, T हो जाएगा 4S by A का अंडर रूट में, और आपका D3 हो जाएगा डिज़ाइन स्पीड यानी कि डिज़ाइन वेलोसिटी यानी कि 0.278 V into capital T. ये आ गया आपका स्टॉप ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस पूरा का पूरा। अब याद रखना इसमें एक दो चीज़ है, कभी अगर मान लो वेलोसिटी ऑफ व्हीकल बी ना दिया जाए तो व्हीकल बी का वेलोसिटी कैसे आएगा? तो आपका व्हीकल और व्हीकल बी का जो वेलोसिटी होता है वो होता है डिज़ाइन वेलोसिटी माइनस 16। अगर डिज़ाइन वेलोसिटी दी है और आपको VB नहीं दिया तो डिज़ाइन वेलोसिटी माइनस 16 कर लेना किलोमीटर पर आवर में अगर वैल्यू चाहिए। अगर आपको चाहिए मीटर पर सेकंड में तो मीटर पर सेकंड में ले लेना डिज़ाइन स्पीड को, माइनस करना उसमें से 4.5। ये आपको इंडियन रोड कांग्रेस ने एक तरीका बताया है जिससे कि आपके पास हमेशा व्हीकल बी का वेलोसिटी रहेगा, डिज़ाइन वेलोसिटी हमेशा होगा आपके पास। उसके अलावा ए का वैल्यू अगर मान लो ना दिया गया हो तो 2.5 किलोमीटर पर आवर पर सेकंड आप ले सकते हो, इंडियन रोड कांग्रेस ने बोला है। पर हमें ए का वैल्यू रखना होता है मीटर पर सेकंड स्क्वायर में यहाँ पे, तो हमें पहले इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा मीटर पर स्क्वायर में। तो मीटर पर स्क्वायर में जब उसको कन्वर्ट करोगे तो ये हो जाएगा 0.69 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। बाकी कुछ रहता है, एस हो जाएगा, कैपिटल टी हो जाएगा, ए हो गया, ठीक है, सब है। क्वेश्चन करते हैं। Given that design velocity of the pavement is 100 km per hour, determine the OSD requirement for two-way road, assume other data accordingly. मतलब यहाँ पे कुछ भी नहीं दिया, कुछ भी नहीं दिया, केवल डिजाइन स्पीड दी है। क्या इसके बावजूद हम लोग OSD निकाल सकते हैं? निकाल सकते हैं। देखो कैसे। तो सबसे पहले मेरे को चाहिए क्या, VB का वैल्यू जो कि नहीं दिया है। तो VB हमारे पास कितना होगा, कमेंट बॉक्स में लिख दो जरा फटाफट से। VB हो जाएगा डिजाइन स्पीड यानी कि 100 kmph minus 16 यानी कि 84 किलोमीटर पर आवर।
D1 कितना हो जाएगा सर? D1 हो जाएगा 0.278 इंटू VB जो कि है 84 इंटू रिएक्शन टाइम जो कि है 2 सेकेंड्स। D2 हो जाएगा आपका 2 इंटू S। अभी S कितना है आपका वो आपको निकालना पड़ेगा। कैसे निकालोगे? तो वो निकालोगे आप 0.7 इंटू 0.278 VB, या 84 ही लिख देता हूँ मैं इधर, 84 प्लस 6, ये आ गया आपका S plus 0.278 VB जो कि है 84 into capital T। Capital T क्या लोगे आप? 4S, जो भी आपका S का वैल्यू निकला है यहाँ से 4S by A नहीं दिया है, 0.69 ले लेंगे। D3 हो जाएगा आपके पास कितना? 0.278 डिज़ाइन वेलोसिटी यानी कि 100 इंटू कैपिटल T जो कि होगा 4S by 0.69। Low ji, D1 D2 D3 आपके सामने है हाजिर। कुछ भी नहीं दिया था, केवल एक डिज़ाइन वेलोसिटी दी थी, उसके बावजूद हमने D1 D2 D3 निकाल लिया यूँ। कोई शक, कोई दिक्कत, कोई परेशानी किसी को भी, आराम से सॉल्व करके यहाँ से आपके पास वैल्यू आ जाएगा ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस का। बहुत कॉमन सवाल है जो यहाँ से पूछे जाते हैं, तो इसीलिए इसको एक बार में आप समझ लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। आगे हमारे पास ओवरटेकिंग जोन। ओवरटेकिंग जोन क्या होता है? देखिए कहीं कहीं पे ऐसा होता है कि जो रोड्स होती हैं वो इतनी ब्रॉड नहीं होती हैं कि वहाँ पे ओवरटेकिंग पॉसिबल हो पाए। तो क्योंकि वो पॉसिबल नहीं हो सकती हैं, इसीलिए हम क्या करते हैं, कुछ कुछ दूरी पर हम ओवरटेकिंग जोन प्रोवाइड करते हैं। सवाल आपसे ये पूछा जाएगा कि ये बताइए इन ओवरटेकिंग जोन की जो लेंथ है वो कितनी होनी चाहिए। डिज़ायरेबल लेंथ जो होनी चाहिए, डिज़ायरेबल मतलब जो हर एक आइडियल कंडीशन में देनी चाहिए, वो देनी चाहिए 5 टाइम्स ऑफ OSD। Road की जो डिज़ाइन वेलोसिटी है उसके अकॉर्डिंग आप OSD निकालो और उसका 5 टाइम्स उतना लेंथ होना चाहिए ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस का। यह है डिज़ायरेबल। मान लो आपके पास इतना 5 इंटू OSD के बराबर डिस्टेंस अवेलेबल नहीं है ओवरटेकिंग जोन देने के लिए, क्योंकि काफ़ी ब्रॉड करना पड़ता है रोड इसमें, तो ऐसे केस में आप 3 इंटू OSD provide करा सकते हो, जो कि एक मिनिमम वैल्यू होती है। ये होती है मिनिमम, ये होती है desirable length of overtaking zone. एक बात इसको समझ लीजिएगा, ठीक है सर, समझ आ गया? बढ़िया, एकदम सेट, फुल पावर, गुड है, बहुत ही बढ़िया। आगे बढ़ते हैं, इंटरमीडिएट साइड डिस्टेंस। अब मान लो कहीं पे ऐसा होता है कि आप ना तो ओवरटेकिंग जोन दे सकते हो, ना आपकी रोड इतनी ब्रॉड है जहाँ पे आप OSD दे सकते हो, या किसी भी कारण से आप OSD provide नहीं करवा सकते हो। ऐसे टाइम पे हम कोशिश करेंगे कि इंटरमीडिएट साइड डिस्टेंस प्रोवाइड करवा दें। 2021 में ये सवाल आ चुका है, बड़ा आसान सा कॉन्सेप्ट है, कोई अलग से इसका डेरिवेशन कुछ भी नहीं है। ये एक रिकमेंडेशन है इंडियन रोड कांग्रेस की। इंटरमीडिएट साइड डिस्टेंस की वैल्यू होती है ट्वाइस ऑफ SSD।
सिंपल। याद रखिएगा सबसे ज़्यादा वैल्यू होती है OSD की, राइट, और उसके बाद ISD की, और उससे सबसे कम जो वैल्यू होती है वो होती है SSD की। अभी तक पूछा नहीं है कहीं पे, पूछेगा तो आप बता देना, बड़ा आसान सी बात है, 1 मार्क में आएगा, इससे ऊपर ये नहीं पूछा जा सकता। अगला कॉन्सेप्ट है आपका height of eye and ob. देखो कभी भी आप जैसे साइड डिस्टेंस की बात करोगे तो उसमें एक गाड़ी रहेगी और एक ऑब्जेक्ट रहेगा। जो गाड़ी होती है SSD के केस में, उसमें जो ड्राइवर बैठा है उसकी आई जो है, आँख, उस आँख की कितनी हाइट है पेवमेंट से, वो होती है 1.2 मीटर तीनों ही केस में, SSD में भी, OSD में भी, ISD में भी, ठीक है, तीनों में 1.2 मीटर है। लेकिन SSD में जो ऑब्जेक्ट कंसिडर किया है इंडियन रोड कांग्रेस ने हमारे फॉर्मूले को डिराइव करने के लिए, उसकी जो हाइट कंसिडर की थी वो की गई थी 0.15। सर इसको कहाँ यूज़ करेंगे अभी बताऊंगा, वर्टिकल अलाइनमेंट जैसे शुरू होता है वहाँ पे हम इसको यूज़ करेंगे। ISD और OSD के लिए सेम, क्योंकि देखो OSD में क्या है, आपका जो ऑब्स्ट्रक्शन है या ऑब्स्टिकल है वो क्या है, वो दूसरी गाड़ी तो है, तो इसीलिए वहाँ पे जो ऑब्जेक्ट का वैल्यू लिया जाता है वो 1.2 मीटर लिया जाता है, equal to the height of the driver's eye. भाई बिल्कुल फुल पावर क्लियर हो गया सब कुछ, लाइक वाइक कर दिया सेशन को, कितने लाइक हो गए, 100-200 पहुंच गए क्या? हाँ 100 नहीं पहुंचे अभी, पहुंचाओ पहुंचाओ, पहुंचा दो पहुंचा दो, 300-400। आगे बढ़ते हैं। छोटा सा क्वेश्चन है मेरे सामने आपके पास, देख लीजिए फटाफट से इसको एक बार चेक करते हैं क्या लिखा जा रहा है। डिजाइन स्पीड दी हुई है 96 kmph, speed of overtaken vehicle दिया हुआ है 80 kmph, reaction time दिया है 2 सेकंड, एक्सेलरेशन दिया 2.5 second, safe overtaking sight distance आपसे पूछा है, टू वे ट्रैफिक रोड है। भाई ये तो बहुत आसान सवाल नहीं हो गया, मतलब आसान इसलिए क्योंकि अभी अभी हमने कुछ ऐसा ही देखा हुआ था, हर एक वैल्यू सेम है, बस यहाँ पे 80 की जगह हमने 84 कंसिडर किया था, तो सिमिलर आंसर आएगा उसी से, बट मैं आपको बता रहा हूँ कि इस तरह से भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। अब आते हैं हॉरिजॉन्टल कर्व पर। हॉरिजॉन्टल कर्व यानी कि दूसरा पार्ट। सबसे पहले अपने लिए तालियां, आप शुरू से लेके अब तक 1.25 घंटे तक बैठे थे और 1.25 घंटे में आपने कवर कर लिया है इतना सारा मैटर, तो इस मैटर को कहाँ ले जाएंगे, नोट करते रहिएगा, इंपॉर्टेंट है। चलो हॉरिजॉन्टल कर्व यानी कि जब भी कभी रोड पे इस तरह का कर्व आएगा तो हमें क्या क्या चीज़ों को ध्यान में रखना है और कौन कौन से कंपोनेंट्स को इंट्रोड्यूस करना है या डिज़ाइन करना है, उनके बारे में अब हम पढ़ने वाले हैं। तो देखिए बात करते हैं आराम से, एक बार तसल्ली से बात करते हैं, ठीक है, कहीं जाने की जल्दी तो नहीं किसी को, मैच चल रहा है इसलिए तो नहीं कम बच्चे हैं। कौन सा मैच चल रहा है आज, किसका मैच है बताना ज़रा मुझे। देखो जैसे मान लो हमारे पास एक रोड है कुछ इस तरह से, और ये आगे जाके जो है एक कर्व में कन्वर्ट होता है, एक कर्व बन जाता है, ठीक है। अब ये जो कर्व है इस सेक्शन पे मैं आपको ज़रा काट के सामने से दिखाता हूँ कि ये जो गाड़ी है, यहाँ पे गाड़ी भी है मेरे पास, उस गाड़ी को हम देखते हैं आगे से, ठीक है। तो मान लीजिए यही वो सेक्शन है, इसको हम सामने से देख रहे हैं। ये आउटर साइड है रोड का, ये वाला, ये इनर साइड है रोड का, ये वाला। ये सामने से हम गाड़ी को देख रहे हैं अभी, भरोसा नहीं है तो आप हेडलाइट देख सकते हो गाड़ी की, ड्राइवर भी बैठा है यहाँ पे आगे। ये गाड़ी के टायर्स हैं सामने से देखने पे जो दिख रहा है आपको, ठीक है। देखिए सर, बहुत भाई साहब बहुत लंबे टायर बना दिए मैंने, थोड़े से छोटे करते हैं। थोड़ा फील तो आए, पता चला ऐसे टायर बना दो जो चौड़े हो सकते हैं, ऐसे लंबे टायर तो नहीं हो सकते। हेडलाइट्स, और ये हमारा ड्राइवर बहुत खुश है, मोमोज जो मिलने वाले थे। टायर टायर, ठीक है। गाड़ी का जो सीजी है, मान लीजिए वो सीजी यहाँ पे है, उसकी जो हाइट है पेवमेंट से वो एच है, और टायर टू टायर जो इसका सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस था वो था मान लीजिए विड्थ है उसकी बी, ठीक है। अब देखो गाड़ी जब मुड़ रही है, गाड़ी जब मुड़ रही है या गाड़ी कभी भी मुड़ेगी तो जैसे ही गाड़ी टर्न होती है तो जो ज़्यादा रिएक्शन होती है या ज़्यादा प्रेशर जो आता है वो आता है आउटर व्हील्स पर। कभी आप खुद भी फील करोगे गाड़ी बाहर की तरफ थोड़ा सा जाने की कोशिश करती है, इसीलिए आउटर व्हील पे ज़्यादा आपको रिएक्शन मिलता है। मान लीजिए इसको मैंने बोल दिया बी पॉइंट और इसको मैंने बोल दिया ए पॉइंट, तो आर बी जो होगा वो आर ए से ज़्यादा होगा, ठीक है। इस चीज़ को आप याद रखना, आर बी जो है वो आर ए से ज़्यादा होगा। अब इसमें थोड़ा सा हम फोर्स एनालिसिस करते हैं। अब होता क्या है कि यहाँ पे जो गाड़ी है वो एक्सपीरियंस करती है एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स आपके आउटर डायरेक्शन में, ठीक है, बाहर की डायरेक्शन में एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स एक्सपीरियंस करती है गाड़ी। उसी के साथ इसका खुद का वजन भी है जो सीजी से आपको सीधे नीचे लगता हुआ दिखता है, that is W. अब यहाँ पे हम देखेंगे कि भैया एक बार फोर्स एनालिसिस करते हैं इसका, एक्स डायरेक्शन में और वाई डायरेक्शन में सारे फोर्सेस को एक बार लगा के चेक करते हैं। तो summation of all the forces in x direction and y direction जब आप लगाओगे तो आपको सबसे पहले तो दिख जाएगा कि जो W है आपका वो W किसके बराबर है, W बराबर है RA plus RB के।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स आपका जो P है वो किसके बराबर है? वो है आपके इस रिएक्शन, ये आपका जो फ्रिक्शनल फोर्स लग रहा है वो उसके बराबर है। तो P बराबर है किसके? आपका F into RA plus F into RB, बाहर वाले और अंदर वाले टायर से जो फ्रिक्शन डेवलप हो रहा है, ठीक है। यहाँ से हम ले लेते हैं F common, तो अंदर बचता है RA plus RB। RA और RB को अगर आप देखोगे इस इक्वेशन से 1 से, तो पता चलेगा वो W के बराबर है। तो P हो जाता है आपका F into W के बराबर, या आप कह सकते हो P by W बराबर हो जाता है F के। ये P by W क्या होता है? P by W को आप बोलते हो सेंट्रीफ्यूगल रेशियो या इंपैक्ट फैक्टर। डायरेक्ट क्वेश्चन भी पूछा जाता है इस पर, तो मैं आपको बता दूं P by W यानी कि centrifugal force by weight of the vehicle को आप बोलते हो सेंट्रीफ्यूगल रेशियो या इंपैक्ट फैक्टर। इस चीज़ को याद रखना, आपसे पूछा जा सकता है कमिंग एग्जाम्स में जो अभी आप देने जा रहे हो 2023 में, तो इसको याद रखो, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। सेंट्रीफ्यूगल रेशियो इंपैक्ट फैक्टर समझ गए। अब देखो, कभी भी अगर आप चाहते हो कि भाई हमारा जो व्हीकल है वो स्किड ना करे बाहर की तरफ, तो उसके लिए कंडीशन क्या होनी चाहिए? तो अगर ये स्किड ना करे, इसका ये मतलब है कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स हमेशा कम होना चाहिए फ्रिक्शनल फोर्स से, ठीक है। देख लेते हैं, अगर हमें चाहिए स्किड ना हो, स्किड ना हो तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स हमेशा कम होना चाहिए या क्रिटिकल कंडीशन में होना चाहिए, किससे? आपके फ्रिक्शनल फोर्स से, करेक्ट। फ्रिक्शनल फोर्स कितना था? F into RA plus RB, ये था। अब यहां से अगर आप ध्यान से देखोगे तो आप कह सकते हो कि भाई it is equals to FW या P by W should be less than F हमेशा। अगर स्किडिंग अवॉइड करनी है तो P by W यानी कि सेंट्रीफ्यूगल रेशियो हमेशा छोटा होना चाहिए आपके कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन से। कौन सा कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है ये? ये है लेटरल फ्रिक्शन बेटा, लेटरल फ्रिक्शन, लेटरल ना कि लॉन्गिट्यूडनल। उसकी कहानी होगी डन। अब आगे बढ़ते हैं, ओवरटर्निंग से बचाना है मुझे, मैं चाहता हूं ओवरटर्निंग ना हो, उसके लिए क्या कंडीशन होनी चाहिए? गाड़ी बाहर की तरफ टॉपल ना कर जाए, ओवरटर्निंग ना हो। ओवरटर्निंग ना हो के लिए हम थोड़े मोमेंट्स देखते हैं यहाँ पे। तो अगर इसके अबाउट, अगर गाड़ी ओवरटर्न हुई तो इस बी पॉइंट के अबाउट होगी, ठीक है, इस बी पॉइंट के अबाउट ओवरटर्न होगी। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको एक हीरो और एक विलन नजर आएगा। पहले देखते हैं विलन जो इस गाड़ी को ओवरटर्न करना चाहता है, और वो विलन कौन है? सेंट्रीफ्यूगल फोर्स इनटू आपका बी तक का जो डिस्टेंस है, लीवर आर्म है, वो कितना है?
वो है आपका h के बराबर। h क्या था? h था आपका हाइट ऑफ CG, तो P into H तो हो गया विलन। लेकिन गाड़ी को ओवरटर्न होने से कौन बचाएगा? आपका हीरो। हीरो कौन है? Weight of the vehicle. तो वेट ऑफ the vehicle से इस पॉइंट तक के बीच का जो डिस्टेंस है लेवर आर्म है वो कितना है? B/2, तो W into B/2। अब जाहिर सी बात है अगर आपको ये जीतना है, ये जंग जीतनी है, तो हीरो जो है वो बड़ा होना चाहिए विलन से, यानी कि ओवरटर्निंग मोमेंट छोटा होना चाहिए आपके रेजिस्टिंग मोमेंट से। तो मैं वही चीज़ यहाँ पे भी मेंशन कर देता हूँ सेम टू सेम जो मैंने अभी अभी आपको यहाँ पे बताई है कि आपका जो ओवरटर्निंग मोमेंट है वो कम होना चाहिए आपके, या क्रिटिकल कंडीशन में भी अगर हम बात करें तो बराबर होना चाहिए रेजिस्टिंग मोमेंट के, यानी कि P into H should be less than और equals to W into B/2। तो यहां से आप देख सकते हो P by W will be less than और equals to B by 2H। ये आ गया नो ओवरटर्निंग के लिए। तो नो स्किडिंग के लिए आपका सेंट्रीफ्यूगल रेशियो जो है वो F से कम होना चाहिए और नो ओवरटर्निंग के लिए सेंट्रीफ्यूगल रेशियो आपका B by 2H से कम होना चाहिए। समझ आ गया? तो एक बार हार्ट साइन कमेंट बॉक्स में बना दीजिए प्लीज एवरीवन, एक बार हार्ट साइन भेज दीजिए कमेंट बॉक्स में। आगे बढ़ेंगे, ठीक है। अगला कॉन्सेप्ट है हमारा सुपर एलिवेशन का। अगर आप ध्यान से देखेंगे इस रोड को तो आपको नज़र आएगा कि गाड़ियां थोड़ी सी इंक्लाइंड नज़र आ रही हैं जब वो इस रोड पे मुड़ रही हैं। ऐसा क्यों है? हमने रोड को ऐसे ना बना करके, हमने रोड को ऐसे ना बना करके उसको हमने थोड़ा इंक्लाइन क्यों किया है कर्व पर, वो समझना है हमको। अगर आप ध्यान से यहाँ देखेंगे तो आपको नज़र आएगा गाड़ियाँ थोड़ी इंक्लाइंड हैं, इसी को सुपर एलिवेशन बोलते हैं। देखो क्या होता है, जब गाड़ी मुड़ रही है इस तरीके से, जब गाड़ी यहाँ मुड़ रही है तो क्या होता है कि इसको ना बाहर की तरफ तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स मिल रहा है, ठीक है, और हमारा जो गाड़ी के टायर है वो क्या कर रहे हैं, वो एक अंदर की डायरेक्शन में इस सेंट्रीफ्यूगल फोर्स से ऑपोजिट डायरेक्शन में एक फोर्स क्रिएट करते हैं जिसको हम फ्रिक्शनल फोर्स बोलते हैं। लेटरल फ्रिक्शन है यहाँ पे, ठीक है, लेटरल फ्रिक्शन हो रहा है यहाँ पे। लेकिन अगर मान लो गाड़ियों की वेलोसिटी जो है वो बहुत ज़्यादा तेज हो, क्योंकि आपका सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या होता है, mv² by r, ठीक है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। यहाँ पे वेलोसिटी ज़्यादा है, अगर वेलोसिटी ज़्यादा होती चली जाएगी तो हमारा जो फ्रिक्शन है वो एक वक्त के बाद कम पड़ जाएगा और गाड़ी आराम से बाहर की तरफ स्किड कर सकती है। और आपको पता है कि रेसिंग ट्रैक पर गाड़ियां जो हैं वो कम से कम नहीं 300, 400, 200, 300 किलोमीटर पर आवर पे तो आराम से चलती ही चलती हैं, ठीक है, अगर हम नॉर्मल कार की बात करते हैं रेसिंग में। तो अब देखो, यानी इसका मतलब यह है कि फ्रिक्शन थोड़ा सा कम पड़ रहा है, फ्रिक्शन हमारा जीत नहीं पा रहा है। तो फ्रिक्शन अगर जीत नहीं पा रहा है तो फ्रिक्शन को चाहिए एक और दोस्त, एक और साथी जो उसकी इस लड़ाई में मदद कर सके। अब वो साथी कैसे आएगा? अगर गाड़ी देखो एक स्ट्रेट रोड पे चल रही है जहां पे इंक्लिनेशन नहीं था, तो अभी उसके पास एक फोर्स है और वो फोर्स क्या है, उसका वजन।
उस गाड़ी के ऊपर जो फोर्स है वो है उसका वजन। लेकिन अगर मैं इस रोड को थोड़ा सा इंक्लाइन कर दूं तो क्या होगा, देख लो ध्यान से क्या होगा कि गाड़ी का जो वेट है वो लगेगा नीचे की तरफ, ठीक है, और ये जो गाड़ी है इसका जो वेट है वो लग रहा है नीचे की तरफ, और इसका कंपोनेंट आ जाएगा एकदम normal to the surface W cos theta, W cos theta, और उसी के साथ एक कंपोनेंट इधर आ जाएगा W sine theta, W sine theta. गाड़ी क्योंकि इधर जा रही थी आपकी, तो आपका जो फोर्स है यानी कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है वो लग रहा है इस डायरेक्शन में, यानी कि फ्रिक्शन लगेगा किधर, इस डायरेक्शन में। तो जिस डायरेक्शन में फ्रिक्शन है उसी डायरेक्शन में एक नया फोर्स आपको मिल जाता है जो कि है W sine theta. तो हमारे फ्रिक्शन फोर्स को एक नया दोस्त, एक नया साथी, एक नए हमसफर की जो ज़रूरत थी, जो आप कह सकते हो इंतज़ार था, वो इंतज़ार खत्म हो चुका है। W sine theta ही वो दोस्त है जिसकी हमें ज़रूरत थी। समझ आया बात, ये छोटा सा कॉन्सेप्ट। अब आपने कितने एंगल से इसको इंक्लाइन किया है उसका जो रेट है यानी कि tan theta जो है आपका, उसको आप बोलते हो रेट ऑफ सुपर एलिवेशन। ये हम अभी ढूंढ लेंगे, पर उससे पहले बताओ मजा आया, फील आया, समझे एकदम फुल पावर से, दिल को छू गया क्या? क्यों भाई, ज़्यादा ही तगड़ा? बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। अब इसको मैं थोड़ा सा आपके लिए डिराइव कर देता हूँ जिससे कि आपको चीज़ें और आसानी से समझ आ जाए। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मैंने आपके लिए पहले से डायग्राम रेडी करके रखा है। तो ये जो गाड़ी है आपकी, आप देख सकते हो हमने अपनी रोड को जो आउटर एज है उसको रेज किया है with respect to inner edge, कितना, कैपिटल ई जितना, ठीक है। तो कैपिटल ई के बराबर हमने हमारे पेवमेंट के आउटर एज को थोड़ा सा रेज कर दिया। अब इसकी वजह से होता क्या है कि जो आपका गाड़ी का वजन था, W नीचे लग रहा था, उसके दो कंपोनेंट आते हैं। एक आता है आपका इस तरफ जो कि आएगा W cos theta, और एक आएगा इस तरफ जो कि है W sin theta. ऐसा करने से होता क्या है कि जो आपका P है यानी कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है जो इस डायरेक्शन में लग रहा है, आउटर साइड लग रहा है, उसके भी दो कंपोनेंट आते हैं। एक आता है आपका P cos theta जो कि ये रहा, और एक बिल्कुल ओवरलैप करता है हमारे W cos theta के साथ, तो P sin theta. तो P sin theta plus W cos theta आपका नॉर्मल यहाँ पे रिएक्शन हो गया, और बाकी फोर्सेज आप यहाँ पे देख सकते हो। थीटा एंगल से हमने इसको इंक्लाइन किया था। अब आगे सुनिए, यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखो फ्रिक्शनल फोर्स की अगर मैं बात करूँ तो फ्रिक्शन फोर्स कितना है यहाँ पे, फ्रिक्शन फोर्स कितना है, coefficient of friction into normal reaction. Normal reaction कितना है, P sin theta plus W cos theta, W cos theta, ठीक है। अब हम देखते हैं सारे के सारे फोर्सेस इन एक्स डायरेक्शन को, ठीक है, बराबर जीरो आपको करके कि एफ एक्स बराबर जीरो से देखते हैं कि सारे के सारे फोर्सेस जो है एक्स डायरेक्शन में वो किस प्रकार से यहाँ पे एड ऑन हो रहे हैं। तो एक तरफ तो आपका हो रहा है ये पी कॉस थीटा, ठीक है, इस तरफ तो हो रहा है आपका पी कॉस थीटा, तो पी कॉस थीटा बराबर, अब सारे के सारे इधर वाले जो फोर्सेस हैं तो डब्ल्यू साइन थीटा और उसके साथ आपका फ्रिक्शनल फोर्स, अब देखो क्या मस्त एक चीज़, ये आ गया आपका फोर्स, एक तो वही वाला क्या फ्रिक्शन जो पहले से था, साथ में एक नया दोस्त आ गया पी साइन थीटा। बस तो यही चीज़ हमें चाहिए थी, डब्ल्यू साइन थीटा जो आया है, डब्ल्यू साइन थीटा की ज़रूरत थी हमको। अब यहाँ पे आप देखो, बस आप यहाँ पे रीअरेंजमेंट करेंगे, हम पी वालों को एक तरफ, डब्ल्यू वालों को एक तरफ कर लेंगे, और यहाँ से हमारे पास जो फाइनली वैल्यू आएगी वो आएगी कुछ इस प्रकार से, पी बाई डब्ल्यू बराबर 1 माइनस, यहाँ पे आपको मिल जाएगा, देखो दो चीज़ें, ठीक है, दो चीज़ें मिलेंगी, एक तो मिलेगा tan theta plus F बराबर 1 माइनस एफ टेन थीटा, ठीक है सर। यहाँ पे P by W को पहले फाइंड आउट करते हैं, तो P जो है आपका, P हो जाएगा हाफ, ये P हो जाएगा आपका mv square by R और W हो जाएगा mg। R यहाँ पे है radius of the curve, F tan theta, ठीक है। अब यहाँ पे देखो आप m से तो m cut जाएगा, तो बचेगा v square by g r। पूरे को मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, और tan theta plus F 1 minus F tan theta बराबर v square by g r। देखो यहाँ पे टेन थीटा क्या है, टेन थीटा ये आपका रेट ऑफ सुपर एलिवेशन, तो उसको हम ई से रिप्रेजेंट करेंगे, तो E plus F 1 minus E F बराबर आपका जो v है यहाँ पे ये मीटर पर सेकंड में है, अगर मैं इसको किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करता हूँ, ठीक है, और g से मल्टीप्लाई करता हूँ, तो हमारे पास बचेगा v square by 127 r। ये है आपका रेट ऑफ सुपर एलिवेशन का छोटा सा प्यारा सा फॉर्मूला। बट सर हमने क्या है, हमने देखा है हर जगह इसकी जगह पे ये वाला फॉर्मूला E plus F बराबर v square upon 127 r, ठीक है। तो ये फॉर्मूला इस जगह से इस जगह तक कैसे पहुंचा, 1 माइनस ई एफ कहाँ गायब हो गया, वो मैं आपको बताता हूँ। देखो अगर हम देखें यहाँ पे कि आपकी ना एक रेंज है, आपको जो इंडियन रोड कांग्रेस ने दी है, मैं आपको बताता हूँ किधर है, हाँ ये रही। अकॉर्डिंग टू the terrain आपको अलग अलग वैल्यूज दी गई हैं ई मैक्स और ई मिनिमम की, ठीक है, ई मैक्स और ई मिनिमम की अलग अलग वैल्यूज है। मुझे बस एक सेकंड दीजिए। हाँ जी, तो ई मैक्स और ई मिनिमम की अलग अलग वैल्यूज दी हैं। प्लेन एंड रोलिंग कंडीशन के लिए मैक्सिमम वैल्यू हो सकती है 7%, और हिली टेरेन अगर स्नो बाउंड है तो 7%, हिली टेरेन अगर स्नो बाउंड नहीं है तो 10%, और अर्बन एरिया है तो 4%। ये आपकी मैक्सिमम वैल्यू है सुपर एलिवेशन की, लेकिन मिनिमम वैल्यू होती है वो कैम्बर के बराबर होती है, जो जनरली रोड्स में हमेशा दिया जाता है। अब इस पूरे चार्ट में आपको सबसे बड़ी वैल्यू कौन सी नजर आ रही है, जरा एक बार बता दीजिए कमेंट बॉक्स में, ताकि मैं देख लूं, कोई ऐसा तो नहीं है सो हो गए।
भाई नींद तो नहीं आ रही किसी को? है कोई ऐसा जिसको नींद आ रही है? संडे की शाम है और उसके बाद ऊपर से निंजा सर का सेशन है, नींद कैसे आने देंगे? 10% सही है। अगर मैं सबसे बड़ी वैल्यू भी ले लूँ ना 10% जो है, और उसको यहाँ पे पुट करूँ 1 माइनस EF में, तो देखो क्या आता है। 1 माइनस ई की जगह पे रखता हूँ 10% यानी कि 0.1, और F की जगह पे रखता हूँ 0.15। इसको सॉल्व करोगे आपको आएगा जो भी वैल्यू आएगी वो ऑलमोस्ट इक्वल्स टू 1 ही होगी। अगर मैं मैक्सिमम वैल्यू ले रहा हूँ तब ये 1 के बराबर है। सोचो अगर मैं मिनिमम वैल्यू ले लूँगा तो ये तो कुछ भी नहीं रहेगा, ये 1 के और करीब पहुँच जाएगा, ठीक है। इसीलिए हम इसको डायरेक्टली ऐसे लिख सकते हैं। लेकिन याद रखना ये फॉर्मूला तभी तक काम करेगा जब तक ई की वैल्यू आपकी 10% तक रहेगी। अगर मान लो कोई एक क्वेश्चन है जो रेसिंग ट्रैक से रिलेटेड है और वहाँ पे ई का जो वैल्यू है वो 35% तक हो सकता है, अगर रेसिंग ट्रैक वाला फॉर्म क्वेश्चन तो 35% अगर हुआ और आपने ये फॉर्मूला लगाया तो आपका आंसर गलत आएगा। उस केस में आपको अपने बेसिक फॉर्मूले के साथ ही जाना पड़ेगा। तो इस फॉर्मूले को भी याद रखना, 1 माइनस EF लेना है अगर 10% से ज़्यादा कभी आपको ई का वैल्यू दे दिया और बाकी चीज़ों के बारे में उन्होंने आपसे पूछ लिया। अब अलग अलग सुपर एलिवेशंस होते हैं, उनको समझ लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इक्विलिब्रियम सुपर एलिवेशन की, कब आता है, कहाँ आता है, क्यों होता है, क्यों कैसे होता है। तो देखो कभी कभी ऐसा होता है कि जो एक डिज़ाइनर है जो कर्व को डिज़ाइन कर रहा है वो इस तरह से सुपर एलिवेशन को डिज़ाइन करता है कि बाहर के टायर और अंदर के जो टायर हैं, आउटर टायर और इनर टायर, दोनों में ही आपका सेम रिएक्शन होता है, यानी कि प्रेशर सेम रहता है बाहर और अंदर वाले टायर्स में। अगर मान लो बाहर वाले टायर और अंदर वाले टायर दोनों में सेम प्रेशर है, इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ गाड़ी ना तो बाहर जाना चाहती है, गाड़ी ना तो अंदर आना चाहती है, फुल एकदम कंफर्टेबल कंडीशन में अभी गाड़ी चल रही है, यानी कि फ्रिक्शन व्रिक्शन यहाँ पे अभी आपको कोई वैल्यू नजर नहीं आ रही है। इसी वजह से यहाँ पे जो एफ का वैल्यू होता है उसको हम जीरो लेते हैं। ऐसी कंडीशन को हम बोलते हैं इक्विलिब्रियम सुपर एलिवेशन। ये एक आइडियल कंडीशन होती है जनरली जो प्रैक्टिकली एग्जिस्ट नहीं करती है। देखिए हमारे पास जो सुपर एलिवेशन का फॉर्मूला था वो था E plus F बराबर V² upon 127R। लेकिन अगर हमें पता है F zero होता है इक्विलिब्रियम सुपर एलिवेशन में, तो इक्विलिब्रियम सुपर एलिवेशन का जो फॉर्मूला हो जाएगा वो हो जाएगा E बराबर V² upon 127R। क्यों? क्योंकि F तो हमको लेना ही नहीं है। तो यहाँ से आ गया इक्विलिब्रियम सुपर एलिवेशन। सवाल में अगर आपको बोला जाए इक्विलिब्रियम सुपर एलिवेशन निकाल दो तो आप बताओगे कैसे? इक्विलिब्रियम बराबर V² upon 127R। सवाल में अगर आपको बोलते हैं कि सुपर एलिवेशन ढूंढो अगर इनर और आउटर व्हील में सेम प्रेशर आता है तो भी आपको इक्विलिब्रियम सुपर एलिवेशन ही ढूंढना है। तो या तो वो ये बोल देगा या वो ये बोल देगा, दोनों में से कोई भी एक चीज बोलेगा, आपको पता है कि आपको इक्विलिब्रियम सुपर एलिवेशन ही ढूंढ करके देना है। कोई शक, कोई डाउट, कोई दिक्कत किसी को भी अभी तक?
किसी को कोई डाउट? अब आता है डिजाइन या फिर मिक्स ट्रैफिक कंडीशन। डिजाइन या मिक्स ट्रैफिक कंडीशन के केस में हमें हमेशा एक बात याद रखनी है कि भाई दो क्राइटेरिया होते हैं जो हम डिजाइन के दौरान याद रखते हैं। पहली चीज़ कि जो वेलोसिटी है, अगर मैं मैक्सिमम वेलोसिटी के लिए सुपर एलिवेशन को डिजाइन कर दूंगा, इसकी वजह से क्या होगा कि जो आपका क्या कहते हैं इसको, गाड़ी है जो तेज़ चल रही है वो तो ठीक रहेंगी, पर जो बहुत स्लो चल रही होंगी, बहुत ही स्लो चल रही होंगी, वो गाड़ियां अंदर की तरफ टॉपल हो सकती हैं, ओवरटर्न हो सकती हैं अंदर की तरफ। पहली चीज़। अगर आपने चलो मैक्सिमम नहीं मिनिमम वेलोसिटी ले ली, मिनिमम वेलोसिटी के लिए सुपर एलिवेशन को डिज़ाइन कर दिया, ऐसे केस में जो गाड़ियां स्लो चल रही हैं वो कंफर्टेबल रहेंगी, लेकिन जो गाड़ियां तेज़ चल रही हैं वो बाहर की तरफ स्किड कर जाएंगी। तो ना मिनिमम दे सकते हैं ना मैक्सिमम दे सकते हैं। इंडियन रोड कांग्रेस ने सजेस्ट किया कि एक काम करो, 75% ऑफ डिज़ाइन वेलोसिटी ले लो जब आप सुपर एलिवेशन डिज़ाइन कर रहे होगे किसी कर्व के लिए। पहला क्राइटेरिया। दूसरा क्राइटेरिया फ्रिक्शनल फोर्स के रिगार्डिंग है। फ्रिक्शनल फोर्स एक सेल्फ डेवलपिंग फोर्स है, सेल्फ अकरिंग फोर्स है, उसको हम डिज़ाइन नहीं कर सकते, वो खुद ब खुद आता है, खुद ब खुद जाता है, ठीक है। अब अगर मैं किसी चीज़ को डिज़ाइन कर रहा हूँ, क्या मैं एक ऐसे फोर्स पर डिपेंडेंट रह सकता हूँ जो सेल्फ अकरिंग है, जो खुद से आता है? क्या मैं एक ऐसे फोर्स पे भरोसा कर सकता हूँ जो खुद ही आता है? नहीं। इसीलिए हम क्या करते हैं, हम थोड़ा सेफ्टी पे रहते हैं। कैसे? डिज़ाइनर कहता है कि क्योंकि फ्रिक्शनल फोर्स एक सेल्फ अकरिंग फोर्स है, पता नहीं कल आए ना आए, तो इसीलिए डिज़ाइनर कहता है कि मैं अपना जो सुपर एलिवेशन है वो ऐसा डिज़ाइन करूंगा, ऐसा डिज़ाइन करूंगा, ऐसा डिज़ाइन करूंगा कि अगर उस सेक्शन ऑफ रोड पर फ्रिक्शन डेवलप नहीं भी हुआ तो भी मेरी गाड़ी सेफली उस पर्टिकुलर सेक्शन या उस हॉरिजॉन्टल कर्व से क्रॉस कर जाएगी। यानी कि डिज़ाइन के दौरान हमें जो F का वैल्यू होता है, फ्रिक्शन का वैल्यू होता है, वो ज़ीरो कंसिडर करना होता है, ठीक है। ऐसा प्रैक्टिकली होता नहीं है, बट एक सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से हम कंसिडर यहाँ पे कर रहे हैं। तो दो क्राइटेरिया मैंने आपको बताए, एक वेलोसिटी लेनी है आपको 75% ऑफ डिज़ाइन वेलोसिटी, और दूसरा आपको F जो है वो ज़ीरो लेना है। तो हमारे पास फॉर्मूला था E plus F बराबर V square upon 127 R। F लेना था ज़ीरो तो F zero हो गया, वेलोसिटी लेनी थी 75%, सो 0.75 V whole square यहाँ पे मैंने कर दिया अपॉन 127 R। जब मैं इस 0.75 स्क्वायर को नीचे लेके आता हूँ तो ये बन जाता है E बराबर V square upon 225 R।
ये हो गया आपका डिज़ाइन सुपर एलिवेशन का फॉर्मूला, या फिर मिक्स्ड ट्रैफिक कंडीशन को भी आप इसको बोल सकते हो कि ये मिक्स्ड ट्रैफिक कंडीशन का फॉर्मूला हो गया for determining the super elevation. किसी को कोई डाउट है प्लीज़ पूछ लीजिए, क्लियर है तो हार्ट साइन बना के भेज दीजिए, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं कि क्या स्टेप्स होते हैं हमारे डिज़ाइन करते टाइम सुपर एलिवेशन को। आपके पास वेलोसिटी होगी, आपके पास रेडियस होगा। यहाँ पे आप क्या करोगे कि आप सबसे पहले तो ढूंढोगे अपने फॉर्मूले की मदद से सुपर एलिवेशन की वैल्यू। फॉर्मूला लगेगा डिज़ाइन के दौरान V² upon 225 R, ठीक है। अब जब आप ये फॉर्मूला लगाओगे तो तीन चीज़ें पॉसिबल हैं। पहली पॉसिबिलिटी क्या है, पहली पॉसिबिलिटी क्या है? देखो, पहली पॉसिबिलिटी है कि जो ई की वैल्यू है जो आप इस फॉर्मूले से निकालोगे वो ई मिनिमम से तो ज़्यादा आएगी लेकिन ई मैक्स से कम आएगी। पहली पॉसिबिलिटी तो ये रही। दूसरी पॉसिबिलिटी क्या है? दूसरी पॉसिबिलिटी है कि इस फॉर्मूले से जो ई आएगा वो ई मिनिमम से भी छोटा आएगा। और आखिरी प्रोबेबिलिटी जो है, पॉसिबिलिटी कह सकते हो, वो है कि जो ई की वैल्यू है वो ई मैक्सिमम से भी ज़्यादा आएगा। ये तीनों कंडीशन अगर अकर करती हैं, इनमें से कोई भी कंडीशन अगर अकर करती है तो हमें कैसे डील करना है वो मैं आपको बताता हूँ। अगर आपका ई मिनिमम और ई मैक्सिमम की रेंज में आता है आपका ई इस फॉर्मूले को लगा करके, तो आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी है, आपका जो आंसर होगा वो हो जाएगा ई, यानी कि V² upon 225 R से जो आपने वैल्यू निकाली थी। दूसरी चीज, अगर ई का वैल्यू ई मिनिमम से भी छोटा है तो ऐसे केस में आपका जो वैल्यू होगा जो आप दोगे एक्चुअल में आपने पेवमेंट पे, वो दोगे ई मिनिमम के बराबर, ठीक है, जो कि हो जाएगा कैम्बर के बराबर। अभी मैंने आपको टेबल दिखाया था। अगर ई ज़्यादा होता है मैक्सिमम वैल्यू से भी, तो ऐसे केस में आप जो है वो पेवमेंट पे दोगे ई मैक्सिमम। क्या दोगे? E maximum. अब ई मैक्सिमम दे तो रहे हो, लेकिन आपको एक चेक भी लगाना पड़ेगा। क्या है वो चेक? आप चेक करोगे कि अगर मैंने ई मैक्सिमम प्रोवाइड कराया तो मेरा जो डेवलपिंग फ्रिक्शन है, जो एफ डेवलप है, वो कितना होगा। कैसे करेंगे वो पता मैं बताता हूं। E max plus F develop बराबर बराबर V² upon 127 R, यहां से पता करोगे। अब एफ डेवलप या तो आपका आएगा 0.15 से छोटा या उसके बराबर। अगर ऐसा हुआ वेल एंड गुड, बहुत बढ़िया, आपका जो वैल्यू है ई मैक्स आपने लिया है उससे कोई दिक्कत नहीं होने वाली। लेकिन अगर एफ डेवलप आपका आता है 0.15 से ज़्यादा तो क्या, तो आपको अपनी जो वेलोसिटी है उसको रेस्ट्रिक्ट करना पड़ेगा, उसको कम करना पड़ेगा, ठीक है। यहां तक सबको समझ आया? कोई शक?
कोई भी शक, कोई भी डाउट किसी भी स्टूडेंट को? ठीक है, क्वेश्चन देखते हैं। A two-lane road with design speed 80 kmph has horizontal curve of radius 480 meter. Design the rate of super elevation for mixed traffic condition. आसान सवाल है, डायरेक्ट दिया हुआ है उन्होंने आपको। तो यहाँ से आप फॉर्मूला लगाएंगे, E बराबर v² upon 225 R, आपको पता ही होगा। यहाँ पे आपके पास जो वेलोसिटी है वो दी गई है कितनी, 80 kmph, तो 80 स्क्वायर 225 R, radius दिया है 480। बताइएगा ज़रा कितना वैल्यू आ रहा है यहाँ से, E का वैल्यू कितना आ रहा है एक बार चेक करिए। E का वैल्यू कितना है चेक करिएगा, E का वैल्यू अभी कितना है ज़रा बताइएगा। हाँ जी, तो अगर ये E का वैल्यू आप देखोगे, अगर ये 0.7 से कम है, क्योंकि यहाँ पे टरेन नहीं दिया है, कोई भी टरेन अगर नहीं दिया है तो आप प्लेन एंड रोलिंग कंसिडर कर सकते हो उसको, ठीक है। अगर ये 7 से कम आ रहा है तो बहुत बढ़िया, वेल एंड गुड है। लेकिन अगर ये 7 से ऊपर होगा तो फिर आपको 7 जो है कंसिडर करना है, राइट। और आपसे यहाँ पे यही पूछा था, शायद सुपर एलिवेशन ही पूछा था, तो सुपर एलिवेशन आप यहाँ से बता सकते हो उसको सिंपली सॉल्व करके। आगे बढ़ेंगे, क्या सवाल है? The radius of horizontal circular curve on a highway is 200 meter. The design speed is 90 kmph and the design coefficient of lateral and longitudinal friction दिया हुआ है। The maximum permissible speed on the curve if full lateral friction is assumed to be developed will be how much? Maximum permissible speed आपसे पूछी गई है, maximum permissible speed अगर full lateral friction जो है is assumed to be developed। तो ठीक है सर, यहाँ पे आप देखिए, कभी भी अगर आपको बोला जाता है कि full lateral friction is developed, यानी कि आपको F की वैल्यू को कंसिडर करना पड़ेगा। तो यहाँ पे वैल्यू जो आएगी आपकी वो आएगी E plus F V square upon 127 R। कभी कंफ्यूजन हो जाए 127 आएगा या 225 आएगा, तो याद रखना कि F जहाँ भी होगा वहाँ कभी 121, वहाँ पे कभी 225 नहीं आ सकता। F और 225 में भी वैसी ही दुश्मनी है जैसी दुश्मनी आपने देखी थी पानी और रोड के बीच में, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जब भी कभी, मैंने ये क्वेश्चन लिया ही इसीलिए था, बस इतनी सी बात बताने के लिए कि अगर यहाँ पे full lateral friction is assumed to be developed कभी लिखा होगा सवाल में, तो हमेशा याद रखना है कि आपको कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन को भी कंसिडर करके चलना है।
आगे अगला कॉन्सेप्ट आता है आपका एक्स्ट्रा वाइडनिंग का। क्या होता है एक्स्ट्रा वाइडनिंग? जब भी कभी किसी कर्व पे अगर आप देखोगे तो कर्व पर हमेशा हम रोड की जो विड्थ है वो थोड़ी सी बढ़ा देते हैं। ऐसा क्यों किया जाता है? ऐसा करने के मल्टीपल रीजन होते हैं। सबसे पहला और सबसे बड़ा रीजन है आपका ऑफ ट्रैकिंग का। ऑफ ट्रैकिंग क्या होता है? देखिए, जब गाड़ी स्ट्रेट रोड पे चलेगी, ठीक है, ये गाड़ी है, ये स्ट्रेट रोड पे चल रही है अभी, रियर व्हील ड्राइव है, तो आगे वाले टायर ने अगर मान लीजिए ये ट्रैक कवर किया, ठीक है, तो पीछे वाले भी सेम वही पाथ फॉलो करते हैं, पीछे वाले टायर भी सेम वही पाथ फॉलो करते हैं दोनों के दोनों, ठीक है। लेकिन ये सेम चीज कर्व पे काम नहीं करती। क्यों? देखो, कर्व पे क्या होता है कि जो आपके पीछे वाले टायर है ना, वो कोशिश करते हैं मिनिमम डिस्टेंस कवर करने का, ठीक है। आगे वाला टायर जैसे मान लो अगर ये वाला डिस्टेंस, ये वाला पाथ फॉलो करेगा, तो पीछे वाले टायर आपके इस तरीके से पाथ फॉलो करेंगे, ठीक है। स्ट्रेट रोड पे केवल इतनी सी विड्थ चाहिए थी गाड़ी को चलने के लिए, पर यहाँ पे इतनी सारी विड्थ चाहिए गाड़ी को चलने के लिए किसी भी एक कर्व पे। इसको बोलते हो आप ऑफ ट्रैकिंग। ये जो एडिशनल आपको डिस्टेंस मिल रहा है इसको आप बोलते हो ऑफ ट्रैकिंग। क्या होता है ऑफ ट्रैकिंग का फॉर्मूला, वो मैं आपको बता देता हूँ। छोटा सा ही है, बहुत ही नन्ना सा, L square by 2R, L square by 2R। L है यहाँ पे लेंथ ऑफ व्हील बेस, ठीक है। तो एल अगर कभी ना दिया गया हो तो आप 6.1 मीटर ले सकते हो, दे दिया जाए तो उससे अच्छा तो कुछ है ही नहीं, ना दिया जाए तो 6.1 मीटर आप ले सकते हैं। आर आपका रेडियस ऑफ the curve है जो मीटर में आपको कंसिडर करना होता है। तो इस ऑफ ट्रैकिंग की वजह से जो वाइडनिंग हमें देनी पड़ती है, उस वाइडनिंग को हम बोलते हैं क्या, उसको आप बोलते हो मैकेनिकल वाइडनिंग, ठीक है। उसी के साथ एक होती है साइकोलॉजिकल वाइडनिंग। साइकोलॉजिकल वाइडनिंग क्यों देनी होती है? साइकोलॉजिकल वाइडनिंग आपको देनी होती है क्योंकि जब भी कभी आप एक स्ट्रेट रोड पर ओवरटेकिंग करते हो तब आप अपनी गाड़ी को काफ़ी पास से भी निकाल लेते हो जिस गाड़ी को आप ओवरटेक करते हो उससे। लेकिन सेम चीज़ जब आप एक कर्व पे करने की कोशिश करते हो तो जो गाड़ी ओवरटेक कर रही है वो ज़्यादा से ज़्यादा गैप मेंटेन करने की कोशिश करती है जब भी एक कर्व पे ओवरटेकिंग करी जाती है तब। तो ये एक साइकोलॉजिकल टेंडेंसी है हमारी। तो हमारे पास दो आपके पास बेसिकली कह सकते हो एक्स्ट्रा वाइडनिंग हो जाएंगी। एक हो जाएगी मैकेनिकल वाइडनिंग जो ऑफ ट्रैकिंग की वजह से होती है, एक होगी साइकोलॉजिकल वाइडनिंग। यहाँ पे मैकेनिकल वाइडनिंग हो जाएगा NL square by 2R। यहाँ पे L square by 2R off tracking था सिर्फ एक लेन के लिए, बट मुझे पूरी विड्थ के लिए चाहिए तो एन हो जाएगा नंबर ऑफ लेन, एल है length of wheel base, R आपको बताया रेडियस ऑफ the curve है, प्लस साइकोलॉजिकल वाइडनिंग क्या हो जाएगा? साइकोलॉजिकल वाइडनिंग हो जाएगा V upon 9.5 under root R। तो यहाँ से आ गया आपके पास साइकोलॉजिकल वाइडनिंग, और उसी के साथ आपके पास आ जाता है यहाँ से आपका मैकेनिकल वाइडनिंग। तो एक्स्ट्रा वाइडनिंग का कॉन्सेप्ट होता है यहीं पर डन। एक और चीज़ आपको बताता हूँ एडिशनली इसमें कि देखिए यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन ये जो एक्स्ट्रा वाइडनिंग आई है ये आपको आउटर साइड पे देनी चाहिए या इनर साइड पे देनी चाहिए कर्व के, वो जान लीजिए। जैसे मान लीजिए ये कर्व था तो एक्स्ट्रा वाइडनिंग बाहर की तरफ देनी है, एक्स्ट्रा वाइडनिंग अंदर की तरफ देनी है, वो कैसे डिसाइड करेंगे? अगर कभी भी रेडियस 300 मीटर से ज़्यादा है तो ऐसे केस में एक्स्ट्रा वाइडनिंग देने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि रोड ऑलरेडी इतनी ज़्यादा ब्रॉड है कि आपको अच्छा खासा वहाँ पे जो कह सकते हो कि साइट डिस्टेंस अवेलेबल होती है और गाड़ियों को किसी भी प्रकार की वाइडनिंग की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आपका रेडियस 50 से 300 मीटर के बीच में है तो ऐसे केस में आप आधा एक्स्ट्रा वाइडनिंग आउटर साइड पे और आधा एक्स्ट्रा वाइडनिंग इनर साइड पे प्रोवाइड कराओगे, ठीक है। और अगर रेडियस आपका छोटा है 50 मीटर से तो ऐसे केस में कंप्लीट एक्स्ट्रा वाइडनिंग जो है वो इनर साइड पे ही दी जाएगी। ऐसा क्यों? क्योंकि गाड़ियों की टेंडेंसी होती है किसी भी एक कर्व पे थोड़ा अंदर की तरफ रहने की, कौन ही होगा जो बाहर की तरफ रहने की कोशिश करेगा जिस तरफ आपका खाई वगैरह होती है या वैली वगैरह होती है। इसीलिए हम अंदर की तरफ ही जब ऐसे स्टीप तरह के रेडियस होते हैं तो हम अंदर की तरफ एक्स्ट्रा वाइडनिंग देना ज़्यादा प्रिफर करते हैं। तो ये हो गया आपका एक्स्ट्रा वाइडनिंग का छोटा सा एक कॉन्सेप्ट, यहाँ पे पूरा समराइज्ड भी है। सवाल देख लेते हैं। The design speed for a 2 lane road is 80 kmph, 80 kmph। When a design vehicle with wheel base of 6.6 meter, यहाँ पे दिया हुआ है तो ले लेंगे वही वाला। Negotiating horizontal curve on the road off tracking, off tracking आपको दी हुई है 0.096 मीटर, ठीक है। The required widening of carriage way, okay, extra widening आपसे यहाँ पे पूछी है, ठीक है। तो एक्स्ट्रा वाइडनिंग क्या हो जाएगी? एक्स्ट्रा वाइडनिंग हो जाएगी आपकी NL square by 2R plus V upon 9.5 root R। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एन की वैल्यू दी हुई है, 2 लेन रोड है, लेंथ ऑफ व्हील बेस दिया हुआ है, रेडियस कहीं नहीं दिया हुआ है, वेलोसिटी दी हुई है पर रेडियस फिर से नहीं दिया है। कैसे निकलेगा रेडियस? रेडियस निकलेगा ओ यहाँ पे आपके ऑफ ट्रैकिंग से। ऑफ ट्रैकिंग होता है कितना? L square by 2R L का वैल्यू आपको दिया है 6.6, सो 6.6 का स्क्वायर बाय 2R बराबर है आपका 0.096। यहाँ से आ जाएगा रेडियस। एक बार आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो रेडियस कितना है। एक बार रेडियस आ जाएगा उसके बाद आप यहाँ पे रेडियस पुट करो। वेलोसिटी आपको सवाल में दी गई है, NL ये L square by 2R का वैल्यू आपके पास है, उसमें इंटू 2 और कर देना क्योंकि वो नंबर ऑफ आपके लेन है। यहाँ तक कोई डाउट किसी को? सभी लोगों को क्लियर हो गया? <clears throat> कोई डाउट एनीवन? ठीक है, बाकी का जो बचा हुआ पोर्शन है उसको हम एक काम करते हैं, उसको एक पार्ट 2 में कवर करते हैं, राइट, जिससे कि हमारे दो छोटे छोटे वीडियोस कवर हो जाएंगे। तो दो वीडियो होने से फ़ायदा ये होगा कि आप उनको ईजिली जब चाहो तब एक्सेस कर पाओगे। एक ही बहुत लंबा वीडियो होगा तो उसमें हो सकता है कि आप उतना कंफर्टेबल ना फील करो। ठीक है, तो फिर अभी के लिए इतना ही रखते हैं, बाकी जितना भी पार्ट बचा है उसको हम पार्ट 2 में जो है कवर करेंगे और उसके बाद आपका कंप्लीट जो है ज्योमेट्रिक डिज़ाइन आपका डन हो जाएगा इस सेशन की मदद से। यहाँ तक किसी को कोई भी डाउट है अभी तक मैंने जो भी बताया उसमें, तो एक बार आप पूछ लो, नहीं तो मैं समराइज़ कर देता हूँ हर एक चीज़ को जो मैंने अभी अभी बताया। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया था फ्रिक्शन क्या होता है, उसके बाद मैंने आपको ये बताया SSD क्या होता है, जिसमें आपको दो चीज़ें होती हैं, lag distance, braking distance. Lag distance होता है V into TR, जिसमें वेलोसिटी आपको मीटर पर सेकंड में लेनी होती है और रिएक्शन टाइम आपका 2.5 सेकंड्स होता है according to Indian Road Congress, जिसने बोला था ये किसी वजह से, PIV theory की वजह से। PIV क्या होता है? Perception, direction, emotion and volition. उसके बाद हमने समझा था ब्रेकिंग डिस्टेंस क्या होता है, जो कि होता है v² by 2GF, और अगर आप चाहो किलोमीटर पर आवर में तो v² upon 254 F भी हो सकता है। B तब लेना है अगर आपको ब्रेकिंग एफिशिएंसी का कुछ भी दिया होगा, अगर नहीं दिया होगा तो B बराबर 1 हो जाएगा। उसके बाद हमने ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस समझा था, जिसमें आपके तीन डिस्टेंस होती हैं, D1 plus D2 plus D3। अब D1 क्या है? D1 होता है आपका velocity of vehicle B into time, time ना दिया हो तो 2 सेकंड्स आप ले सकते हो। वेलोसिटी अगर ना दी हुई व्हीकल बी की तो आप डिजाइन वेलोसिटी -16 कर सकते हो किलोमीटर पर आवर में। और D2 होता है आपका 2S plus 0.278 V into capital T, जहां पे S होता है 0.7 VB plus 6 और आपका जो कैपिटल T होता है वो होता है 4S by A root A। अगर ना दिया हो तो आप 0.69 मीटर पर सेकंड स्क्वायर ले सकते हैं। D3 होता है आपका design velocity into capital T, जो आपने पहले वाले D2 में निकाल लिया था। फिर हमने देखा था ISD जो कि होता है ट्वाइस ऑफ SSD, और ओवरटेकिंग जोन की जो लेंथ है डिजायरेबल वो 5 OSD है, मिनिमम 3 OSD है। इसके अलावा हमने पढ़ा था फिर उसके बाद सुपर एलिवेशन। सुपर एलिवेशन में आपके पास होता क्या है, नहीं सुपर एलिवेशन से पहले हमने पढ़ा था अगर आपको स्किडिंग रेजिस्ट करनी है तो उस केस में आपका जो सेंट्रीफ्यूगल रेशियो है जो कि PW है वो हमेशा कम होना चाहिए, या कभी कह सकते हो आप बराबर भी हो सकता है क्रिटिकल कंडीशन में, किससे, F से, यानी कि कोफिशिएंट ऑफ लेटरल फ्रिक्शन से। ओवरटर्निंग को अगर अवॉइड करना है तो PW जो है वो आपका कम होना चाहिए या बराबर होना चाहिए क्रिटिकल कंडीशन में B/2S से, जहां पे B होगा centre to centre distance tyre से और H होगा आपका हाइट ऑफ the CG आपके पेवमेंट सरफेस से। इसके बाद हमने पढ़ा था आज हमने सुपर एलिवेशन। सुपर एलिवेशन का फॉर्मूला होता है E plus F 1 minus EF बराबर V² by 127 R। Generally हम E plus F V square upon 127 R रहते हैं। अगर super elevation, equilibrium super elevation निकालना होगा, F 0 हो जाएगा तो आपका सुपर एलिवेशन की वैल्यू हो जाएगी E बराबर V square upon 127 R। लेकिन अगर मिक्स ट्रैफिक कंडीशन है या डिजाइन करना है तो आपको वहां पे आपका जो सुपर एलिवेशन होता है वो होता है E is equals to V square upon 225 R। उसके बाद हमने पढ़ा एक्स्ट्रा वाइडनिंग। एक्स्ट्रा वाइडनिंग में हम लोगों ने देखी दो तरह की वाइडनिंग, एक होती है मैकेनिकल, एक होती है साइकोलॉजिकल। मैकेनिकल होती है आपके ऑफ ट्रैकिंग की वजह से, जो कि होता है L square by 2R, और आपकी जो साइकोलॉजिकल वाइडनिंग है वो ह्यूमन टेंडेंसी है, थोड़ा सा ज़्यादा गैप मेंटेन करने की। तो आपका एक्स्ट्रा वाइडनिंग हो जाता है <coughs> NL square by 2R plus V square V upon 9.5 root R। यहाँ से आपको एक्स्ट्रा वाइडनिंग मिलती है जो आपको पीछे मेरे दिख भी रही होगी, राइट। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, मैं आपसे फिर मिलूंगा पार्ट 2 को लेकर के मैं आऊँगा। तब तक के लिए आपको मैंने जो सवाल होमवर्क में दिए हैं उनका कमेंट बॉक्स में जवाब दे दो। सिविल बाय निंजा सर पे, ये टेलीग्राम पे मैं आपको ये जो पीपीटी है आज की वो फॉरवर्ड कर दूंगा। I hope session को आपने फुल पावर एंजॉय किया होगा और अगले सेशन के लिए आप फुल पावर रेडी होंगे। तब तक के लिए, जब तक मैं अगले वीडियो में आपके सामने आता हूँ, आपको करने पड़ेंगे मेरे दो काम। पहला, आप ध्यान रखेंगे अपना, और दूसरा, आप ध्यान रखेंगे अपनी फैमिली का। Thank you so much, bye bye and take care. Video अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you and bye bye.